हेलो my CBSE champion बच्चों, आपका स्वागत है sankalp bharat foundation प्लेटफॉर्म पे। और आज के इस लेक्चर में मैं आपको लाइट चैप्टर के top 50 most important question practice कराने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि इसमें आपको हर वैरायटी के क्वेश्चन जो आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जा सकते हैं लाइट चैप्टर से, वो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो स्टार्ट करें सेशन को। सबसे पहले वीडियो पॉज करके आप क्वेश्चन को फिर खुद ट्राई करना और फिर अपने आंसर को मेरे आंसर से मैच करना, तब पता चलेगा आपका आंसर सही है गलत है, आपने सही अप्लाई किया कंसेप्ट, गलत हुआ और गलतियां हुई तो कहाँ हुई, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगे। तो स्टार्ट करें, चलिए। तो आपको पता है कि बोर्ड एग्जाम में आपसे हर वैरायटी के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो, असर्शन रीजन हो, सब्जेक्टिव हो या केस बेस्ड हो। तो इस सेशन में मैं आपको लाइट चैप्टर के हर वैरायटी के क्वेश्चन कराऊंगा। तो सबसे पहले ऑब्जेक्टिव स्टार्ट करते हैं। ऑब्जेक्टिव के बाद आएगा आपका असर्शन रीजन, फिर आएगा आपका सब्जेक्टिव और फिर केस बेस्ड। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहले क्वेश्चन में क्या पूछा है कि light enters from air to glass having refractive index 1.5, the speed of light in glass is. तो ग्लास में लाइट की स्पीड पूछी है, यानी आपसे v पूछा है। v मतलब स्पीड ऑफ लाइट किसी मीडियम में, और मीडियम हमारा दे रखा है ग्लास, और आपको ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे रखा है कितना, 1.5, यानी आपको n की वैल्यू देकर v की वैल्यू पूछी है। तो यहाँ कौन सा फॉर्मूला अप्लाई होगा, यहाँ आपको अप्लाई करना होगा n equal to C upon V। अब आपको v निकालना है तो v हो जाएगा आपका c अपॉन n। C की वैल्यू कोई बताएगा नहीं, आपको याद होनी चाहिए। C की वैल्यू होती है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड, यानी C का मतलब होता है speed of light in vacuum या एयर। ठीक है, अपॉन n, n कितना है 1.5। अब आप इसे सॉल्व करोगे तो आ जाएगा टू इंटू टेन की पावर एट, यानी ग्लास मीडियम में लाइट की स्पीड कितनी आ गई, टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। हमारा B is the right answer. तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, बी होगा। ठीक है, आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन नंबर टू में क्या लिखा है, for a convex mirror the image distance v is equal to 5 centimeter, focal length f is equal to 10 centimeter, height of image is equal to 7.5 centimeter. The correct representation according to the sign convention is. Sign convention के हिसाब से इन सभी इमेज, फोकल लेंथ और हाइट ऑफ इमेज का सही साइन का क्या रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। तो पहली बात, आपने जब देखा कि कॉन्वेक्स मिरर है तो कॉन्वेक्स मिरर का फोकल लेंथ क्या होता है, प्लस होता है कि माइनस होता है, प्लस होता है। तो यहाँ 10 सेंटीमीटर को मैं क्या लिखूंगा, प्लस 10 सेंटीमीटर लिखूंगा।
तो जो माइनस वाले हैं वो ऑप्शन क्या हो गए, गलत हो गए। तो पहले ऑप्शन में देखो माइनस टेन सेंटीमीटर था, ये ऑप्शन गलत हो गया। सी ऑप्शन में फोकल लेंथ माइनस में है तो ये गलत हो गया। अब बचा मेरा बी और डी ऑप्शन, ठीक है। अब कॉन्वेक्स मिरर जो इमेज बनाता है वो कैसी बनाता है, वर्चुअल बनाता है, इरेक्ट बनाता है और इमेज के पीछे बनाता है। पीछे बोलने का मतलब वो राइट साइड हो गया, ठीक है। जैसे अगर ये कॉन्वेक्स मिरर है, क्लियर, तो जो इमेज बनेगी वो पीछे बनेगी। मान लेते हैं यहाँ बन रही है, तो इमेज को मेजर कहाँ से करते हैं, इमेज की डिस्टेंस पोल से। तो पोल से आपको कहाँ जाना पड़ेगा, राइट जाना पड़ेगा। तो इमेज की डिस्टेंस क्या होगी, प्लस होगी। तो कॉन्वेक्स मिरर जो भी इमेज बनाएगा उस इमेज की डिस्टेंस हमेशा प्लस में होगी, क्योंकि वो इमेज मिरर के पीछे यानी राइट साइड बन रही है। तो पोल से राइट साइड जाएंगे तो डिस्टेंस मेजर करेंगे तो प्लस लेंगे, तो यानी कि वी की वैल्यू क्या होनी चाहिए, प्लस होनी चाहिए, ठीक है। अब बी ऑप्शन में वी की वैल्यू माइनस थी, माइनस फाइव, तो ये गलत हो गया। डी ऑप्शन में वी की साइन क्या थी, प्लस थी, तो ये सही ऑप्शन है। तो वैसे ही तीन ऑप्शन गलत हो गए, तो हमारा आंसर क्या होगा, डी। और हाइट जो इमेज की बनेगी वो हाइट कैसी होगी, प्लस में होगी, क्योंकि वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बन रही है, तो हाइट भी प्लस में होगी 7.5, यानी इमेज भी प्लस में, फोकल लेंथ भी प्लस में, हाइट ऑफ इमेज भी प्लस में, और ये तीनों प्लस में किस ऑप्शन में, डी। तो हमारा आंसर होगा डी। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन आपसे बन सकता है, तो आपको पता होना चाहिए कि प्लस और माइनस साइन कब लेंगे, ठीक है। अगर कॉन्केव मिरर होता तो फोकल लेंथ माइनस में होता। तो ये छोटे-छोटे कंसेप्ट है जो आपको ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 क्या लिखा है, for the diagram shown according to the new Cartesian sign convention the magnification of the image formed will have the following specification. अब आपको यहाँ जो डायग्राम दिया है उस हिसाब से जो इमेज बनेगी उस इमेज के मैग्निफिकेशन का सही वैल्यू और साइन क्या होगा। तो पहली बात, ये डायग्राम दिया किसका है, मिरर का कि लेंस का? तो ये मिरर का है। कौन से मिरर का? तो ये मिरर अंदर की तरफ धंसा है, तो ये तो कॉन्केव मिरर है। हाँ सर, कॉन्केव मिरर है। अब कॉन्केव मिरर के सामने ये क्या है, एओ, ये हमारा ऑब्जेक्ट है। और ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, मिरर के पोल और फोकस के बीच में। तो अब आप ही बताइए कि इमेज कहाँ बननी चाहिए। अब आपका ये स्पेशल केस है, कॉन्वेक्स कॉन्केव मिरर का ये स्पेशल केस है कि कॉन्केव मिरर वैसे तो रियल इमेज बनाता है, वो भी किधर, on the side of the object, यानी जिधर ऑब्जेक्ट है उधर ही रियल इमेज बनाता है, वो भी इन्वर्टेड। लेकिन अगर ऑब्जेक्ट कॉन्केव मिरर के सामने पोल और फोकस के बीच में रख दिया जाए तो जो कॉन्केव मिरर है वो क्या करता है, वर्चुअल इमेज बनाता है, वो भी मिरर के पीछे और बड़ी इमेज बनाता है, है ना। तो ये बनती है वर्चुअल इरेक्ट और मैग्नीफाइड इमेज, ये स्पेशल केस है कनकेव मिरर का, ठीक है। तो याद रखना, अगर कॉन्केव मिरर के सामने ऑब्जेक्ट को पोल और फोकस के बीच में रख दिया जाए तो कॉन्केव मिरर उस ऑब्जेक्ट का वर्चुअल इरेक्ट और मैग्नीफाइड इमेज बनाता है, कहाँ? मिरर के पीछे, है ना। तो वर्चुअल इरेक्ट है, इमेज है, तो मैग्नीफिकेशन का साइन क्या होगा? प्लस, और मैग्नीफाइड है तो वैल्यू क्या होगी? मोर देन वन। तो प्लस और मोर देन वन खोजना है, तो निगेटिव निगेटिव तो पहले गलत हो गए, तो साइन पॉजिटिव होगा, हाँ, लेकिन वैल्यू क्या होगी? मोर देन वन, तो हमारा B option is the right answer. Clear, समझ में आ गया? आगे चले, क्वेश्चन कितना सिंपल था, ध्यान रखो। मैग्निफिकेशन की वैल्यू जो होती है, साइन जो होती है वो माइनस तब होता है जब रियल इमेज होती है, और मैग्निफिकेशन का साइन प्लस तब होता है जब वर्चुअल इमेज बनती है। तो, तो हमको पता चल गया कि इस केस में इमेज वर्चुअल बनेगी तो मैग्निफिकेशन का साइन प्लस होगा, और बड़ी बनेगी तो मैग्निफिकेशन की वैल्यू वन से ज़्यादा होगी, तो इसीलिए हमने ये ऑप्शन टिक कर दिया। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट। अब आपको यहाँ बोला है the refractive index of kerosene is 1.44 and that for alcohol is 1.36 with respect to air. What is the refractive index of kerosene with respect to alcohol? अब देखो, ऐसा क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आ सकता है क्योंकि पिछले साल भी आया था, ठीक है, उसके पिछले साल भी आया था, तो इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये मोस्ट डिमांडेड क्वेश्चन है, आता ही आता है। अब आपको क्या क्या बोला है, यहाँ केरोसिन का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया है ना, कितना दिया है? 1.44, यानी एन केरोसिन आपको दिया है कितना? 1.44, ठीक है। और क्या दिया है? अल्कोहल दिया है, एन अल्कोहल। एन अल्कोहल का मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ अल्कोहल कितना? 1.36। अब आपसे पूछा है refractive index of kerosene with respect to alcohol, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि केरोसिन का अल्कोहल जिसके रेस्पेक्ट में पूछा जाए उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नीचे। पूछा किसका है? केरोसिन का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसके रेस्पेक्ट में? अल्कोहल के रेस्पेक्ट में। तो अल्कोहल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होगा? वो फ्रैक्शन में नीचे जाएगा और जिसका पूछा था उसका वैल्यू ऊपर जाएगा। तो केरोसिन का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पूछा था, तो केरोसिन का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एयर के रेस्पेक्ट में कितना है? 1.44, तो ये वैल्यू ऊपर लिखेंगे। अल्कोहल का एयर के रेस्पेक्ट में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है? 1.36, ये फ्रैक्शन में नीचे लिखेंगे और इस फ्रैक्शन की वैल्यू निकाल लेंगे। वही वैल्यू केरोसिन का अल्कोहल के रेस्पेक्ट में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा। तो अगर आप इसे सॉल्व करोगे तो कितना आएगा बताओ? अगर आप इसे सॉल्व करोगे तो ये 1.05 के लगभग आएगा, आएगा कि नहीं? हाँ, तो हमारा आंसर क्या होगा? डी।
1.05। यानी कि केरोसिन का एयर के रेस्पेक्ट में तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.44 है, लेकिन अल्कोहल के रेस्पेक्ट में उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.05 है। तो किसके रेस्पेक्ट में पूछा जा रहा है ये बहुत मैटर करता है, और जिसके रेस्पेक्ट में पूछा जाएगा उस मीडियम की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू नीचे रखना है। जैसे अल्कोहल के रेस्पेक्ट में पूछा था तो अल्कोहल की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू मैंने नीचे रखी, किसमें, फ्रैक्शन में नीचे, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ क्या लिखा है, an ant was in front of a convex lens as shown below. यहां जैसा कि डायग्राम में दिख रहा है ये कॉन्वेक्स लेंस है, हाँ सर कॉन्वेक्स लेंस है। इसके सामने एंट को रख दिया मैंने, तो एंट हमारे लिए क्या है, एंट हमारे लिए चींटी नहीं है, ऑब्जेक्ट है। एंट तो खुद चींटी हो गई, लेकिन वो हमारे लिए या इस कॉन्वेक्स लेंस के लिए वो किसके तरह बिहेव करेगी, ऑब्जेक्ट की तरह। अब जरा इसकी पोजीशन देखो, ये हो गया लेंस का क्या, ऑप्टिकल सेंटर ओ, तो यानी ऑब्जेक्ट की पोजीशन क्या है, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में, है ना। तो जो इस ऑब्जेक्ट की इमेज बनेगी वो कैसी बनेगी, उस हिसाब से इमेज आपको यहां सेलेक्ट करना है। तो याद कीजिए स्पेशल केस, कॉन्वेक्स लेंस के सामने अगर ऑब्जेक्ट ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में हो तो जो इमेज बनती है वो वर्चुअल बनती है और इरेक्ट बनती है और बड़ी बनती है, यानी मैग्नीफाइड बनती है। तो अगर ये ऑब्जेक्ट है तो ये उसकी इमेज है, तो यानी जो चींटी की इमेज बनेगी, चींटी की जो इमेज बनेगी, कौन बनाएगा इमेज, कॉन्वेक्स लेंस। वो कैसी बनाएगा, वो वर्चुअल और इरेक्ट यानी सीधी बनाएगा और बड़ी बनाएगा। तो इन चारों ऑप्शन में वो कौन सी इमेज है जो सीधी भी है और बड़ी भी है? ये ऑप्शन सीधी तो है लेकिन बड़ी नहीं है, गलत हो गया। ये ऑप्शन सीधा ही नहीं है तो उल्टी इमेज है, इन्वर्टेड इमेज है, तो ये भी गलत हो गया। C option virtual erect image यानी सीधी इमेज, इरेक्ट मतलब सीधा इमेज, तो ये चींटी की सीधी, देखो जैसी चींटी यहाँ है वैसे चींटी यहाँ दिख रही है, सीधी इरेक्ट इमेज है और बड़ी भी है, ठीक है। यहाँ उल्टी चींटी दिख रही है यानी इन्वर्टेड इमेज, तो इन्वर्टेड इमेज तो बनेगी नहीं। ये इमेज कैसी है, वर्चुअल है, इरेक्ट है और मैग्नीफाइड है, यानी चींटी की इमेज सीधी और बड़ी बननी चाहिए, और वो आपका केवल सी ऑप्शन में दिख रहा है। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, सी होगा, कि इस ऑब्जेक्ट की चींटी की जो इमेज बनेगी वो ऐसी बनेगी, यानी सीधी, वर्चुअल, इरेक्ट और बड़ी यानी मैग्नीफाइड, ठीक है। डिपेंड करता है पोजीशन पे। चलो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पे, है ना। क्वेश्चन नंबर 6 में क्या बोला है, When an object is placed in front of a concave lens between at, at F, ये between आ गया बीच में से, कॉन्केव लेंस के सामने ऑब्जेक्ट को हमने कहाँ रखा है? एफ पे रखा है। तो वैल्यू और साइन ऑफ मैग्निफिकेशन क्या होगा? क्लियर? अब जरा सोचो, कॉन्केव लेंस, कॉन्केव लेंस अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर है तो इमेज कहाँ बनाता है? फोकस पे। लेकिन अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे नहीं है, कहीं और है, कहीं और का मतलब सी पर हो, टू एफ पे हो, between two F and F हो, एफ पे हो, या बिटवीन ओ एंड एफ हो, कहीं भी हो, तो जो इमेज बनेगी वो फोकस पे ना बनकर ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में बनेगी। तो जब यहाँ बोला है कि कॉन्केव लेंस के सामने जो ऑब्जेक्ट है वो फोकस पे है, यानी वो इन्फिनिटी पे नहीं है, तो ऑब्जेक्ट की इमेज कहाँ बनेगी? इन्फिनिटी पर ऑब्जेक्ट होता तो इमेज फोकस पे बनती। ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे नहीं है, एफ पे है, तो इमेज कहाँ बनेगी? Between optical centre and focus. कैसी बनेगी? वर्चुअल एंड इरेक्ट बनेगी और डिमिनिश्ड बनेगी। तो यहाँ जो इमेज बनेगी उसको आपको पता चल गया कि वर्चुअल बनेगी, इरेक्ट बनेगी और डिमिनिश्ड बनेगी, है ना। अब वर्चुअल इमेज है तो मैग्निफिकेशन का जो साइन होगा वो प्लस होगा, डिमिनिश्ड है तो एम की वैल्यू लेस देन वन होगी। तो मुझे यही ऑप्शन देखना है। क्लियर? अब ऑप्शन देखो, प्लस होगा और लेस देन वन होगा, तो निगेटिव वाले पहले गलत हो गए, plus more than one plus less than one, तो हमारा आंसर क्या होगा? सी जाएगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? सी है। क्लियर? समझ में आ गया? देखो ये ऑब्जेक्ट मान लेते हैं, ये ऑब्जेक्ट कहाँ है? फोकस पे, तो भी इमेज जो बनेगी वो फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में बनेगी, क्योंकि कॉन्केव लेंस के केस में अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे नहीं है, उसके अलावा कहीं भी है, कहीं भी फोकस पे, बिटवीन टू एफ और एफ के बीच में कहीं भी, ऑब्जेक्ट की इमेज हमेशा ओ और एफ के बीच में ही बनेगी। तो अगर इस ऑब्ज-, इस ऑब्जेक्ट को मैं टू एफ पे रखूं तो भी इमेज ओ और एफ के बीच में बनेगी। मैं ऑब्जेक्ट को टू एफ और एफ के बीच में रखूं तो भी इमेज ओ और एफ के बीच में बनेगी। मैं ऑब्जेक्ट को उठाकर फोकस पे रख दूं तो भी इमेज ओ और एफ के बीच में बनेगी। कॉन्केव लेंस का ये केस है। ठीक है, तो हमने इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लिया। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या बोला है कि आपको सही डायग्राम सेलेक्ट करना है इमेज फॉर्मेशन का। Which diagram shows image formation of an object on a screen by a converging lens? Converging lens मतलब कॉन्वेक्स लेंस। तो कॉन्वेक्स लेंस किसी ऑब्जेक्ट का स्क्रीन पर जो इमेज फॉर्म कर रहा है उसका सही डायग्राम कौन सा है? पहला वाला डायग्राम, तो पहले वाले डायग्राम में दिखाया कि ऑब्जेक्ट से जो लाइट रे आई वो कन्वर्जिंग लेंस से रिफ्रैक्ट बेंड होकर कहाँ से गुजर रही है? इस पॉइंट से गुजर रही है। ये पॉइंट फोकल लेंथ का दुगना है, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। क्यों गलत हो गया? क्योंकि पैरेलल लाइट रे कन्वर्ज होने के बाद कहाँ से गुजरेगी?
फोकस से। और फोकस की डिस्टेंस कितनी होती है ऑप्टिकल सेंटर से? फोकल लेंथ के बराबर। जबकि यहाँ क्या लिखा है? ट्वाइस इंटू फोकल लेंथ, यानी फोकल लेंथ का दुगना, यानी ये टू एफ किससे गुजर रही है, तो इसीलिए गलत हो गया, है कि नहीं? अगर आपको पता है कि अगर फोकस से गुजर रही है तो फोकस और ऑप्टिकल सेंटर की बीच की दूरी ही तो फोकल लेंथ होती है। तो जो पैरेलल लाइट रेज है वो कन्वर्ज होकर अगर फोकस से गुजर रही है, मतलब कितने दूरी से? फोकल लेंथ की दूरी से गुजर रही है। लेकिन यहाँ क्या लिखना था, या क्या क्या लिखा था? टू इंटू फोकल लेंथ। तो टू इंटू फोकल लेंथ का मतलब वो एफ नहीं, वो टू एफ से गुजर रही है, तो ये गलत हो गया। यहां भी लिखा है टू इंटू फोकल लेंथ, ये ऐसे आया और ये गुजर रही है टू इंटू फोकल लेंथ, इतने दूरी से, गलत हो गया। सी में ये पैरेलल लाइट रे कन्वर्ज होकर कहां से पास हो रही है? फोकल लेंथ, ये दूरी फोकल लेंथ दिखाया है, यानी ये फोकस हुआ, तो ये बिल्कुल सही है। और ये थर्ड जो दूसरी लाइट रे वो ऑप्टिकल सेंटर से सीधी पास हो जा रही है, तो ये भी सही है, क्योंकि ऑप्टिकल सेंटर से लाइट सीधी पास हो जाती है। ठीक है, डी ऑप्शन में, डी ऑप्शन में यहाँ गलती पकड़ में आ गई कि ये जो फोकस से पास हो रही थी, मान लेते हैं ये ऊपर जा रही है, ऐसा कभी होगा? नहीं होगा। ठीक है, तो ये भी गलती हो गई। तो हमारा डी ऑप्शन भी गलत, बी ऑप्शन भी गलत, ए ऑप्शन भी गलत, सी ऑप्शन सही है। सी ऑप्शन क्यों सही है? क्योंकि जो पैरेलल लाइट रे थी वो कन्वर्ज होकर फोकस से पास हो रही है, और जो ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही थी वो सीधे पास हो जा रही है। तो यानी ये रे फॉर्मेशन, इमेज फॉर्मेशन सही तरीके से दिखाया गया है, तो हमारा सही आंसर क्या होगा? सी होगा। तो जो इमेज पे, स्क्रीन पे जो इमेज बनेगी वो सही बनेगी। ठीक है, ये सही तरीका है, इमेज फॉर्मेशन के जो रूल है उस रूल को ये फॉलो कर रहा है। चलो क्वेश्चन नंबर एट, क्वेश्चन नंबर एट में क्या दिया है? Light enters from air to turpentine oil having refractive index 1.47. What is the speed of light in the turpentine oil? तो टर्पेंटाइन ऑयल में स्पीड पूछा है, स्पीड कैसे निकालेंगे? भाई जैसा पहला क्वेश्चन किया था, n equal to C upon V, तो v मतलब c by n। C कितना है आपको पता ही है, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। N किसका रखेंगे? टर्पेंटाइन ऑयल का। मीडियम क्या है हमारा? टर्पेंटाइन ऑयल, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स n की वैल्यू कितनी है? 1.47। अब आप इसको सॉल्व कर लो, तो इसको सॉल्व करोगे ये कितना आएगा आपका? 2 पॉइंट समथिंग आना चाहिए, है ना? हाँ देखो 2.04 आएगा और वही आपका कैलकुलेशन से आ रहा है, तो हमारा आंसर क्या होगा? सी होगा।
क्लियर? चलिए आगे चलते हैं। Question number 9। Question number 9 में ray diagram of the image formation by a compound microscope is given in the diagram given below. ये जो डायग्राम है इसमें कंपाउंड माइक्रोस्कोप कैसे इमेज फॉर्म करता है वो दिखाया गया है। अब आपको पूछा है कि what is the value and sign of magnification according to the new Cartesian sign convention of the image formed by objective lens L1। अब यहां ऑब्जेक्टिव लेंस L1 कौन सा है? ये जो लेंस देख रहे हो ये ऑब्जेक्टिव लेंस है, है ना, है तो कॉन्वेक्स लेंस, लेकिन इसका नाम ऑब्जेक्टिव रख दिया गया है, कॉन्वेक्स लेंस। अब ये जो इमेज बना रहा है उस इमेज का मैग्निफिकेशन का साइन और वैल्यू क्या होगा? तो इस डायग्राम को अगर ध्यान से देखोगे तो ये रहा हमारा ऑब्जेक्टिव लेंस L1, जो कि एक तरीके का कॉन्वेक्स लेंस है, और इसके सामने ये रखा हुआ है ऑब्जेक्ट, ठीक है, और इस ऑब्जेक्ट की यहां बन रही है इमेज, ये है आपकी इमेज, है ना, ये इमेज है। इसको मैं अगर ऐसे दिखा दूं वॉयलेट से, तो ये इमेज है, ये आपका ऑब्जेक्ट था, ये इमेज है। तो ये इमेज कैसी बन रही है? पहली बात तो आप कहोगे कि लाइट रे सचमुच में मिल रही है, एक ये लाइट रे और एक ये लाइट रे, दोनों मिल रही हैं इस पॉइंट पर, तब आपके ये इमेज बन रही है। तो इमेज क्या होगी? रियल होगी। और उल्टी बन रही है, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बन रही है ना, तो उल्टी हुई, यानी रियल और इन्वर्टेड। और ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में इसका साइज बड़ा है, यानी मैग्नीफाइड, एनलार्ज। तो अगर रियल इमेज है, आप ही बताइए मैग्निफिकेशन का साइन क्या होना चाहिए? माइनस। और मैग्नीफाइड है तो एम का वैल्यू क्या होना चाहिए? मोर देन 1। अब आपको यही सेलेक्ट करना था, तो माइनस निगेटिव और एम की वैल्यू मोर देन 1, तो मोर देन 1 यानी D option is the right answer. तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? डी होगा। ठीक है, समझ में आ गया? क्योंकि यहां देखने से लग रहा है कि ऑब्जेक्ट की बड़ी इमेज और रियल इमेज बन रहा है। रियल इमेज तो मैग्निफिकेशन का जो साइन होगा वो माइनस यानी निगेटिव होगा, और एनलार्ज यानी बड़ी इमेज है, मैग्नीफाइड इमेज है, तो एम की वैल्यू मोर देन 1 होगी। डी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 10 पे चलते हैं। In your laboratory you trace the path of light ray through a rectangular glass slab for different values of angle of incidence and in each case measure the value of corresponding angle of refraction and angle of emergence. On the basis of your observation, you correct conclusion is. याद आ रहा है कौन सा एक्सपेरिमेंट? रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब। कुल मिला के क्वेश्चन रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब पर पूछा गया है।
अगर आपको रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब याद आ रहा होगा तो जरा याद कीजिए, मैं आपको रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब पे ले चलता हूँ, आंसर पे बाद पे चर्चा करेंगे, पहले जरा रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब पे चर्चा कर लेते हैं। अब यहाँ आप रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब देख रहे हो, इसके दो रिफ्रैक्टिंग सरफेस है जहाँ Refraction हो रहा है। एक सरफेस ये दिख रहा है आपको पी क्यू, और दूसरा सरफेस ये है एस आर, ठीक है। एक बार एयर से ग्लास में Refraction हो रहा है और दूसरी बार ग्लास से एयर में। तो जब पहले एक सरफेस पे Refraction हो रहा है तो आप ही बताइए, बाहर रेयरर मीडियम है और अंदर ग्लास तो डेंसर मीडियम, तो रेयरर से डेंसर, तो लाइट किधर बेंड होगी, नॉर्मल की तरफ बेंड होगी। तो ये तो हो गया एंगल ऑफ इंसिडेंस आई। अब अगर ये लाइट रे सीधी गुजर जाती तो ये दोनों एंगल बराबर होते, लेकिन अब आप क्या देख रहे हो, ये बेंड हो गई है, ये इस तरीके से टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड हो गई। और टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड हो गई क्यों? क्योंकि लाइट किधर से किधर जा रही थी, रेयरर से डेंसर। अब क्योंकि ये टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड हुई है तो ये जो एंगल है, एंगल आर, ये कम हो जाएगा ना आई के कंपैरिजन में। तो पहला कंक्लूजन ये निकला कि angle I is greater than angle R, ठीक है। अब ये लाइट रे यहां आई, फिर अब ये डेंसर से रेयरर की तरफ जा रही है, तो ये नॉर्मल से दूर बेंड होगी, तो एंगल ई क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये एंगल आर है तो ये भी तो एंगल आर ही होगा, तो एंगल आर के कंपैरिजन में एंगल ई बड़ा होगा, तो angle E is greater than angle R. लेकिन अब अगर इन दोनों एंगल को कंपैरिजन करूं मैं, एंगल आई और ई, तो ये दोनों एंगल तो बराबर होंगे ना, क्यों? क्योंकि बाहर वाला मीडियम तो सेम है, यहां भी एयर यहां भी एयर, तो एंगल भी क्या होना चाहिए, मीडियम सेम तो एंगल भी सेम, तो आई और ई तो बराबर होगा। तो मेरा कंक्लूजन ये निकला कि angle I is equal to angle E, ये एंगल ऑफ एमरजेंस है, और दोनों बड़े हैं किससे, एंगल आर से। तो अब आप बताइए सही ऑप्शन कौन सा सेलेक्ट करोगे? पहला लिखा है angle I is more than angle R, सही है, but nearly equal to angle E. Angle I is less than angle R, गलत हो गया है पहले ही। Angle I is more than angle E, ये भी गलत हो गया क्योंकि ये दोनों तो बराबर होंगे। Angle I is less than angle E, ये भी गलत हो गया क्योंकि दोनों बराबर होंगे, है ना। तो हमारा सही ऑप्शन क्या होगा, ए होगा, कि एंगल आई और ई इक्वल होंगे, लेकिन जो एंगल आई है उसके कंपैरिजन में जो आर है वो छोटा होगा, यानी एंगल आई बड़ा होगा और बराबर होगा एंगल ई के, एंगल आई बड़ा होगा और बराबर होगा किसके, एंगल ई के, और ये दोनों बड़े हैं किससे, एंगल आर से, एंगल आर छोटा होगा। ठीक है, चलिए, तो ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है आपसे, एग्जाम में पूछ सकता है, तो ध्यान रखिएगा इसको अरेंज करने का। तो ये सही सीक्वेंस है, ये दोनों एंगल बराबर और ये दोनों एंगल बड़े हैं इस एंगल से, यानी एंगल ऑफ Refraction से। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर 11 पे आते हैं। The image of an object formed by the converging lens is virtual, erect and magnified with magnification plus 3. What is the position of object in front of lens? Converging lens. Converging lens मतलब convex lens. Convex lens किसी ऑब्जेक्ट की जो इमेज बना रहा है वो कैसे बना रहा है, वर्चुअल, इरेक्ट और मैग्नीफाइड बना रहा है। कॉन्वेक्स लेंस किसी ऑब्जेक्ट की वर्चुअल और इरेक्ट और वो एनलार्ज इमेज बना रहा है, मैग्नीफाइड इमेज बना रहा है। तो ऐसा कब होता है भैया, कॉन्वेक्स लेंस वर्चुअल इमेज बनाए। वैसे तो कॉन्वेक्स लेंस क्या करता है, रियल इमेज बनाता है आमतौर पे, लेकिन ऐसा कब होता है कि कॉन्वेक्स लेंस वर्चुअल, इरेक्ट और मैग्नीफाइड इमेज बनाए? ऐसा तब होता है जब आपका ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हो, कॉन्वेक्स लेंस के सामने ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में रखा हो, यानी यहां रखा हो, है ना, ये ऑप्टिकल सेंटर, तो ओ और एफ के बीच में रखा हो तब ऐसा होगा। तो what is the position of object between O and F, तो हमारा आंसर क्या होगा, सी होगा। ठीक है, चलो question number 12, a parallel beam of light is made to fall on a concave lens. An image is formed at a distance of 7 centimetre from the lens. Choose the incorrect statement. ठीक है, कॉनकेव लेंस है, कॉनकेव लेंस ऐसा होता है, हाँ होता है। ठीक है, a parallel beam of light is made to fall on a concave lens, यानी कॉनकेव लेंस पे एक पैरेलल बीम ऑफ लाइट को क्या किया गया, फॉल किया, कराया गया, गिराया गया। तो कॉन्वेक्स लेंस क्या करेगा इसे, सॉरी कॉनकेव लेंस इसे क्या करेगा, डाइवर्ज कर देगा। हाँ सर डाइवर्ज कर देगा। तो डाइवर्ज करने पर ये इधर दूर चली जाएंगी। तो अगर आप इधर खड़े होकर देखोगे, जैसा मैं इधर देख रहा हूं, तो मुझे दिखेगा कि दोनों लाइट रे कहीं किसी एक पॉइंट से निकल रही हैं, है ना। ऐसा लगेगा कि इमेज यहां है और वहीं से ये लाइट रे निकल रही है। तो यानी ये इमेज कहाँ बनेगा, कहीं यहां आ रहा होगा, देखो, है ना, और यही पॉइंट हो जाएगा फोकस। क्लियर।
और जो इमेज बन रही है, इमेज यहाँ बन रही है फोकस पे, और इमेज जो बन रही है उसका डिस्टेंस कितना दिया है, 7 centimetre from the lens, 7 centimetre from the lens. तो लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से इस इमेज की, इमेज कहाँ बन रहा है, फोकस पे, उसकी डिस्टेंस कितना दिया है, 7 सेंटीमीटर। तो यही डिस्टेंस क्या हो जाएगा, फोकल लेंथ। और ऑप्टिकल सेंटर से आपको लेफ्ट हैंड साइड जाना पड़ेगा, तब फोकल लेंथ मेजर करोगे, तो फोकल लेंथ क्या हो जाएगा, माइनस सेवन सेंटीमीटर। ठीक है, इमेज कैसी बनेगी, वर्चुअल बनेगी, इरेक्ट बनेगी और हाईली डिमिनिश्ड बनेगी, बहुत छोटी। ठीक है, अब क्वेश्चन में क्या बोला है, choose the incorrect statement. Incorrect statement choose कीजिए। क्या कीजिए, इनकरेक्ट स्टेटमेंट चूज कीजिए। तो पहला लिखा है the image formed is real and inverted, incorrect है ना। The image is highly diminished, बिल्कुल, अगर कॉन्केव लेंस के सामने इमेज बन रही है फोकस पे, अगर पैरेलल बीम ऑफ लाइट आएगी तो वो डाइवर्ज हो जाएगी, तो वो इमेज कहाँ बनेगी, फोकस पे, बहुत छोटी पॉइंट साइज की, हाईली डिमिनिश्ड, तो ये तो करेक्ट है। Focal length of the lens is minus seven centimetre, बिल्कुल सही, क्योंकि आपको जो इमेज की डिस्टेंस दी है, तो इमेज की डिस्टेंस कहाँ से दी है, ऑप्टिकल सेंटर से 7 सेंटीमीटर, और इमेज बन कहाँ रही है, फोकस पे, तो ऑप्टिकल सेंटर से फोकस की दूरी भी फोकल लेंथ होता है, वो भी माइनस हो गया, तो ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। साइन ऑफ मैग्निफिकेशन, अब क्योंकि वर्चुअल इमेज बन रही है तो मैग्निफिकेशन का साइन प्लस होगा, क्योंकि वर्चुअल इमेज बन रही है, तो ये भी करेक्ट है। चूज द इनकरेक्ट, तो इनकरेक्ट कौन सा है, पहला है, तो पहला चूज करेंगे, हमारा आंसर फर्स्ट होगा, ए होगा। क्लियर। चलिए question number 13, if the power of a lens is minus four dioptre then it means that the lens is, lens का पावर क्या है, माइनस में है, माइनस फोर है ना, तो माइनस क्या बता रहा है, किसका पावर माइनस में होता है, कॉनकेव लेंस का पावर माइनस में होता है। तो लेंस कौन सा है, कॉनकेव लेंस, ठीक है। तो कॉन्वेक्स वाले तो पहले ही गलत हो गए, क्योंकि कॉन्वेक्स लेंस का जो पावर होता है वो प्लस में होता है, ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस का पावर प्लस में होता है। अब आपको पता चल गया कॉनकेव लेंस है, लेकिन फोकल लेंथ भी तो निकालना होगा। फोकल लेंथ कैसे निकालेंगे, वन अपॉन पी से, P equal to one by F, तो F equal to one by P, ये हो जाएगा वन अपॉन पी कितना है, माइनस फोर, ठीक है, ये मीटर में आएगा, सेंटीमीटर में बदलना है तो हंड्रेड बाई फोर कर देंगे तो ये सेंटीमीटर हो जाएगा, और ये हो जाएगा आपका माइनस पच्चीस सेंटीमीटर।
तो हमारा फोकल लेंथ कितना आएगा? माइनस पच्चीस centimetre. C is the right answer. Lens concave है और फोकल लेंथ माइनस पच्चीस सेंटीमीटर है, ये हमारा C is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 14, ये कॉन्वेक्स मिरर है, उसके सामने एक ऑब्जेक्ट को रखा है हमने। ये हमारा कैंडल जो है वो ऑब्जेक्ट है। कैंडल से एक पैरेलल लाइट रे निकल रही है, वो कॉन्वेक्स मिरर के इस पॉइंट पर क्या होगी? रिफ्लेक्ट होगी। और रिफ्लेक्ट होकर वो कहाँ से पास होगी? तो क्या एफ से और सी से पास होगी? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये तो मिरर है। मिरर लाइट को क्या करेगा? रिफ्लेक्ट करेगा और रिफ्लेक्ट करके लाइट ऐसे पास होगी। तो ये कहाँ से पास होगी? एक्स पॉइंट से पास होगी। तो हमारा आंसर क्या है? हमारा आंसर है सी, एक्स पॉइंट, है कि नहीं? अगर ऐसा होता लाइट रे, ऐसी लाइट रे होती तो वो टकरा कर ऐसे पास होती, तो ऐसा लग रहा होता कि फोकस से निकल रही है, लेकिन पास तो इधर से हो रही है ना, एक्स से। तो हमारा आंसर सी है। चलो क्वेश्चन नंबर 15 क्या बोला है? Consider three indices of refraction, glass 1.52, air 1 and water 1.33. Based on the refractive indices of three materials, arrange the speed of light through them in decreasing order. यानी आपको तीन मीडियम की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देकर स्पीड ऑफ लाइट उन मीडियम्स में उसका डिक्रीजिंग ऑर्डर पूछा है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और स्पीड ऑफ लाइट का आपस में रिलेशन आपको पता होना चाहिए, कैसा रिलेशन है। तो एक बार ये जान लो कि मीडियम जितना डेंस होगा, गाढ़ा होगा, लाइट को चलने में उतनी दिक्कत आएगी। जैसे आपको बोल दिया जाए कि पानी में चलो, फिर आपको बोल दिया जाए शहद पे चलो, हनी में, फिर बोल दिया जाए सीमेंट पे चलो, सीमेंट के घोल में, सीमेंट का घोल बनाते हैं बिल्डिंग बनाते समय, पाउडर वाला सीमेंट नहीं, जब सीमेंट में पानी डाल दो तो आप ही बताओ पानी में चलना आसान है, शहद और गाढ़ा हो गया तो उसमें चलना और मुश्किल, और अगर सीमेंट में पानी भर दिया जाए और पानी का उसका सीमेंट का घोल बना दिया जाए और उसमें बोला जाए चलने को तो और मुश्किल, क्योंकि गाढ़ा है। तो चीज़ें जितनी गाढ़ी होंगी आपका चलना उतना मुश्किल होगा। तो लाइट को भी चलना, उसकी स्पीड भी तो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, जैसे आपकी स्पीड कम हो गई थी। तो मीडियम जितना डेंस होगा, और डेंस कैसे होगा, उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उतनी अधिक होगी। तो मीडियम की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू जितनी अधिक, मीडियम उतना ज़्यादा डेंस और लाइट की स्पीड उतनी ज़्यादा कम। यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ेगा, मीडियम डेंसर होता जाएगा, लाइट की स्पीड कम होती जाएगी, यानी इनवर्स रिलेशन है, है ना। तो speed, speed of light और refractive index of any medium में कैसा रिलेशन है? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इन दोनों में कैसा रिलेशन है? इनवर्स रिलेशन है। यानी अगर मुझे स्पीड का, स्पीड ऑफ लाइट का डिक्रीजिंग ऑर्डर चाहिए, डिक्रीजिंग ऑर्डर मतलब मैक्सिमम से मिनिमम, तो मैक्सिमम लाइट की स्पीड किसमें होगी? जहां का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे कम है। तो सबसे कम इन तीनों में किसका है? एयर का। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे कम एयर का है, तो लाइट की स्पीड सबसे ज्यादा किसमें होगी? एयर में। एयर के बाद रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ेगा तो लाइट और स्पीड कम हो जाएगी। तो अगला मीडियम कौन है? वाटर। तो एयर से ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाटर का, तो लाइट की स्पीड वाटर में थोड़ा और कम हो जाएगी। और उससे ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास का, तो ग्लास में लाइट की स्पीड और कम हो जाएगी। यानी स्पीड का अगर हम सही सीक्वेंस देखें स्पीड ऑफ लाइट का, तो सबसे ज्यादा स्पीड लाइट की किसमें होगी? एयर में, उससे कम वाटर में, और सबसे कम ग्लास में। क्यों? क्योंकि ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे ज्यादा है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे ज्यादा, तो लाइट की स्पीड सबसे कम। तो ये डिक्रीजिंग ऑर्डर हो गया। अब ये कौन सा ऑप्शन में है? Speed of light in water is greater than speed of light in air, गलत। Speed of light in glass सबसे ज्यादा, गलत। Speed of light in air सबसे ज्यादा, फिर उससे कम वाटर में, फिर उससे कम ग्लास में। हाँ, C option is the right answer. ठीक है, समझ में आ गया। सबसे ज्यादा लाइट में, एयर में स्पीड है, फिर वाटर में, और सबसे कम ग्लास में। ये डिक्रीजिंग ऑर्डर है। इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछता तो ग्लास, फिर उससे ज्यादा वाटर, फिर उससे ज्यादा एयर। तो ये रिलेशन याद रखना कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और स्पीड ऑफ लाइट का इनवर्स रिलेशन होता है। जितना बढ़ेगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, लाइट की स्पीड उतनी कम हो जाएगी मीडियम में। चलो क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 में पूछा है कि दो रे, रे वन रे टू पास हो रही है डिवाइस से, और जब वो निकल रही है तो वो यहां से निकल रही है, तो ये डिवाइस क्या हो सकता है? पहली बात, अगर रे पास हो रही है तो वहां रिफ्लेक्शन तो है नहीं, तो ये मिरर तो हो नहीं सकता। मिरर होता तो टकरा कर ये लाइट रे वापस ऐसे आ जाती, तो ये मिरर तो है नहीं, तो ये ऑप्शन तो पहले ही गलत हो गया। कॉन्वर्जिंग लेंस होता तो इन दोनों को मिला देता, वो भी नहीं हो रहा, ये भी नहीं है। प्रिज्म होता तो इन लाइट को, व्हाइट लाइट को सेवन कलर में स्प्लिट कर देता, वो भी नहीं हो रहा। तो तीन ऑप्शन तो हमारे गलत हो गए, तो बचा एक ऑप्शन रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब, और वही होगा, क्योंकि हम देखते हैं ना कि रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब क्या करता है। देखो, अगर ये रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब है और इस पर अगर कोई लाइट रे ऐसे आई तो पहले ये टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड होगी, फिर अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड होगी। तो ये जो इंसिडेंट रे है और ये जो एमरजेंट रे हैं दोनों क्या है, पैरेलल, लेकिन ये थोड़ी सी जब बाहर निकल रही है तो थोड़ी सी शिफ्ट हो गई है। बस वैसा ही आपको यहाँ नजर आ रहा है कि ये लाइट रे थोड़ी सी निकलना तो चाहिए था यहाँ से, लेकिन ये थोड़ी सी शिफ्ट हो गई और ये पैरेलल है एमरजेंट रे के, तो ये लैटरल शिफ्ट कम नजर आता है जब आपका ये डिवाइस क्या होगा, रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब। तो हमारा आंसर आपका बी होगा, B is the right answer. ठीक है, क्लियर। चलो क्वेश्चन नंबर 17 क्या लिखा है, a person standing 1 metre in front of plane mirror approaches the mirror by 40 centimetre, the new distance between the person and his image in plane mirror is. अब यहाँ प्लेन मिरर की जो इमेज की प्रॉपर्टी होती है वो आपको पता होनी चाहिए। तो ये मैंने प्लेन मिरर बना दिया। अब प्लेन मिरर की जो इमेज की प्रॉपर्टी होती है वो ये कहती है कि प्लेन मिरर से जितने दूरी पे ऑब्जेक्ट होगा उतने ही दूरी पर इमेज बनेगी। जैसे अभी क्या बोला है, a person standing 1 metre in front of plane mirror, तो ये पर्सन हमारा क्या है, ये पर्सन हमारे लिए ऑब्जेक्ट है, है ना। और ये कितनी दूरी पे खड़ा है प्लेन मिरर से, 1 मीटर दूरी पे खड़ा है, यानी 100 सेंटीमीटर दूरी पे खड़ा है। तो इस पर्सन की जो प्लेन मिरर में इमेज बनेगी वो भी 100 सेंटीमीटर दूर बनेगी। ठीक है, अब क्वेश्चन में ये बोला है कि प्लेन मिरर तो वही है अपनी जगह पर, लेकिन ये जो ऑब्जेक्ट है वो 40 सेंटीमीटर मिरर की तरफ अप्रोच करता है, यानी 40 सेंटीमीटर आगे आ जाता है। तो अगर ये आगे आएगा 40 सेंटीमीटर, तो अब इसकी दूरी मिरर से कितनी हो गई, पहले 100 थी, ये 40 आगे आ जाता है, तो अब दूरी कितनी रह गई, 60। और ये डिस्टेंस बराबर होनी चाहिए, मिरर से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस और मिरर से इमेज की डिस्टेंस दोनों बराबर होनी चाहिए। पहले वन वन मीटर थी, अब ये 60 सेंटीमीटर है, तो इमेज भी मिरर से 60 सेंटीमीटर की दूरी पे बननी चाहिए। तो ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया, ये इमेज हो गया। तो डिस्टेंस हमेशा सेम होता है। ठीक है, तो 40 सेंटीमीटर आगे आया, तो पहले 100 सेंटीमीटर दूरी पे था, 40 आगे आया तो अब दूरी कितनी रह गई, 60। अब आपसे ऑब्जेक्ट और इमेज के बीच की डिस्टेंस पूछा है, द डिस्टेंस बिटवीन पर्सन यानी ऑब्जेक्ट एंड हिज इमेज। तो अब देखो कितनी दूरी है, 60 और 60 120 सेंटीमीटर, और 120 सेंटीमीटर मतलब 1.2 मीटर। तो ये हमारा आंसर क्या होगा, 1.2 मीटर होगा।
ठीक है, चलो नेक्स्ट। नेक्स्ट आपको बोला है कि डायग्राम में a beam of light is travelling from inside a glass slab. ये ग्लास स्लैब है, इसके अंदर से एक बीम ऑफ लाइट ट्रेवल कर रही है और जब ये ग्लास स्लैब के बाहर निकलेगी तो ये किस रास्ते से पास होगी वो आपको बताना है। तो ग्लास भैया स्लैब है ग्लास का और बाहर है एयर, तो भैया कौन रेयर है कौन डेंसर? तो ग्लास ज़्यादा डेंसर है और एयर जो है वो रेयरर मीडियम। तो इसका मतलब लाइट का पाथ देखो, एरो देखो, लाइट डेंसर से रेयरर मीडियम की तरफ जा रही है, तो किधर बेंड होगी? टुवर्ड्स नॉर्मल की अवे फ्रॉम नॉर्मल? तो अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड होगी, तो अवे फ्रॉम नॉर्मल मतलब ये किधर से पास होगी? आर से। तो हमारा जो इस क्वेश्चन का आंसर है वो क्या होगा? सी होगा, आर। ठीक है, सीधी तब गुजरती जब दोनों की मीडियम की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम होता। ठीक है, क्लियर। लेकिन ये नॉर्मल से दूर बेंड होगी क्योंकि ये डेंसर से रेयरर जा रही है। अगर रेयरर से डेंसर जा रही होती तो ये टुवर्ड्स नॉर्मल कहीं यहाँ से गुजरती इस रास्ते से, है ना। तो ये हमारा सही आंसर है, C is the right answer. चलो क्वेश्चन नंबर 19 क्या लिखा है? The image formed by a concave mirror is observe to be real, inverted and smaller than the object. Where is the object place? एक कॉन्केव मिरर है, वो इमेज जो बना रहा है वो कैसी बना रहा है? रियल, इन्वर्टेड और स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट। तो हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है? तो इमेज फॉर्मेशन याद करो कि कॉन्केव मिरर कब होता है, ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हो कि कॉन्केव मिरर ऑब्जेक्ट की इमेज जो बनाए वो रियल बनाए, इन्वर्टेड बनाए और स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट बनाए। तो ऐसा तब होगा भैया, देखो ध्यान से देखो, ये कॉन्केव मिरर, ये एफ है, ये टू एफ, ठीक है। अब रियल, इन्वर्टेड और स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट ये तभी बनेगा इमेज जब इमेज कहाँ बने? टू एफ और एफ के बीच में, और ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हो? ऑब्जेक्ट रखा हो बियॉन्ड टू एफ रखा हो। ठीक है, तो बड़े ऑब्जेक्ट की जो छोटी इमेज बनेगी वो तभी बनेगी जब आपका ऑब्जेक्ट टू एफ के बियॉन्ड रखा हो। तो यहाँ हमारा beyond two F, two F मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर। ठीक है, तो यही केस है ना, ये हमारा ऑब्जेक्ट, अगर हम ऑब्जेक्ट को कॉन्केव मिरर के सामने सी के बियॉन्ड रखें, यानी सी के आगे रखें, तो जो हमारी इमेज बनेगी वो सी और एफ के बीच में बनेगी, ऑब्जेक्ट से छोटी बनेगी, छोटी, रियल और इन्वर्टेड बनेगी। तो हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ रखना होना चाहिए? बियॉन्ड सी होना चाहिए, सी मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ए। ठीक है, बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्लियर? अब यहाँ क्वेश्चन में बोला है कि एक हंटर है, वो तालाब में मछली मारना चाहता है, तो अपने वो भाले को कहाँ एम करे कि वो मछली को हंट कर सके, मार सके। तो भैया ये केस कौन सा है? तालाब में जो मछली दिख रही है हंटर को, हंटर कहाँ है? जमीन पे खड़ा है, और ये है तालाब। ये तालाब में नीला नीला पानी, और उस पानी में ये मछली दिखाई दे रही है, ये है मछली, और ये मछली किसको दिखाई दे रही है? हंटर को दिखाई दे रही है। तो हंटर को ये जो मछली दिख रही है, ये मछली नहीं, मछली की इमेज दिख रही है। तो मछली कहाँ है? मछली तो इसके नीचे होगी कहीं। क्या सर क्या बात कर रहे हो? जी हाँ, क्योंकि यहां Refraction है, मछली कहीं यहां होगी। ठीक है, मछली से लाइट ऐसे निकली, ये वाटर है, बाहर क्या है? एयर। तो आप ही बताओ, डेंसर से रेयरर के जाते समय लाइट किधर बेंड होगी? अवे फ्रॉम नॉर्मल। तो जाना था सीधे, लेकिन ये बेंड हो गई और ये बेंड होकर अब ऐसे जा रही है। ठीक है, ऐसा समझो। क्लियर? तो यहां से देखने पे लगेगा कि जो इमेज है, यहां से देखने पे क्या लगेगा कि इमेज तो यहां बन रही है, तो मछली आपको यहां दिखाई देगी। तो आपको जहां मछली दिखाई दे रही है वहां टारगेट नहीं करना है, आपको उसके नीचे टारगेट करना है, यानी a little below where the fish appears to be, तब आप मछली को मार सकोगे। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर है क्या? बी। क्योंकि Refraction के कारण जो मछली है उसकी इमेज थोड़ी मछली के ऊपर बनेगी, तो आप इमेज को ना टारगेट करके एक्चुअल मछली के पोजीशन को टारगेट करो, और मछली एक्चुअली में नीचे है थोड़ा इमेज के, तो आपको थोड़ा बिलो टारगेट करना पड़े। तो अगर आप भाला इसको देखकर चलाओगे तो मछली को नहीं लगेगा, लेकिन भाले को थोड़ा नीचे करके चलाओगे तब जाकर मछली को लगेगा। तो ये एक्चुअल पोजीशन है, ये एपरेंट पोजीशन है। ठीक है, चलो अब हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर लिए, अब हमारा असर्शन रीजन स्टार्ट होता है। ठीक है, चलो असर्शन रीजन को अटेम्प्ट करते समय मैंने आपको बताया है बार बार कि पहले असर्शन पढ़ो, ट्रू है कि फॉल्स डिसाइड करो, लिख दो, फिर रीजन पढ़ो, ट्रू है कि फॉल्स लिखो, और फिर डिसाइड करो हमारा आंसर क्या होगा। ठीक है, तो आइए दे, देखते हैं, इसको पढ़ते हैं क्या लिखा है। The degree of convergence और divergence of light ray achieved by a lens is expressed in terms of its power. The power of a lens is defined as the reciprocal of its focal length. Statement true है कि फॉल्स है? बिल्कुल ट्रू है, इसमें गलती क्या है? पावर फोकल लेंथ का रेसिप्रोकल ही तो होता है, P is equal to one upon F, तो वन अपॉन एफ मतलब रेसिप्रोकल ऑफ फोकल लेंथ। ठीक है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। फिर यहाँ रीजन में लिखा है if focal length is express in metre then power is express in diameter, बिल्कुल सही।
इस वाले फॉर्मूले में P equal to one by F में F मीटर में होना चाहिए और पावर ऑफ लेंस डायप्टर में होना चाहिए, ठीक है। लेकिन ऊपर जो पावर की डिफिनीशन है वो इस रीजन से एक्सप्लेन हो रही है क्या? नहीं। तो दोनों ट्रू तो हैं लेकिन सही एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो हमारा आंसर क्या होगा? बी होगा। तो हमने इसको बी टिक कर दिया, ठीक है। आगे चलते हैं next question, question number 22, refractive index has no unit. Refractive index की कोई यूनिट होती है? कभी आपने यूनिट नहीं देखा होगा, सिर्फ वैल्यू देखा होगा 1.33, 1.42, 1.31, यूनिट नहीं देखा होगा। तो बिल्कुल ट्रू स्टेटमेंट है। रीजन क्या लिखा है? The refractive index is a ratio of two similar quantities. दो सिमिलर क्वांटिटीज का रेशियो होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। क्या ये बात सही है? ट्रू है। कैसे ट्रू है सर? अरे जरा इस फॉर्मूले पे गौर करो, n equal to C upon V। C क्या है? स्पीड ऑफ लाइट है ना वैक्यूम में। V क्या है? स्पीड ऑफ लाइट किसी मीडियम में। लेकिन C और V है तो स्पीड ऑफ लाइट ही ना, तो इसका मतलब दोनों स्पीड ही है, दोनों की यूनिट सेम है, दोनों सिमिलर फिजिकल क्वांटिटीज हैं। और जब किसी सिमिलर फिजिकल क्वांटिटीज का हम रेशियो लेंगे तो उसकी यूनिट क्या हो जाएगी? कैंसिल, और कैंसिल हो जाएगी, इसीलिए तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का कोई यूनिट नहीं होता। यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का यूनिट क्यों नहीं होता? इसीलिए नहीं होता रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का कोई यूनिट क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दो सिमिलर क्वांटिटीज का रेशियो है। तो सिमिलर फिजिकल क्वांटिटीज का रेशियो होगा तो यूनिट भी सेम होगी, तो वो यूनिट कट जाएगी क्योंकि आप रेशियो ले रहे हो, और रेशियो जब लोगे तो यूनिट कट जाएगी, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की यूनिट नहीं होगी। तो यानी ये ट्रू है और सही एक्सप्लेनेशन भी है, तो हमारा A option is the right answer. बात समझ में आई? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का यूनिट इसीलिए नहीं होता क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक तरीके का दो क्वांटिटीज, सिमिलर क्वांटिटीज का रेशियो है, और क्वांटिटीज सिमिलर हैं तो उनका रेशियो लेने पर उनकी यूनिट कैंसिल हो जाएंगी, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की यूनिट नहीं आएगी। तो ये रीजन प्रॉपर है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 23 क्या बोला है? A convex lens can form a real and magnified image of an object. Convex lens क्या कर सकता है? किसी ऑब्जेक्ट का रियल और मैग्नीफाइड इमेज बना सकता है, बिल्कुल ट्रू है। रीजन में क्या लिखा है कि object is placed between two F and F in front of convex lens. Convex lens के सामने ऑब्जेक्ट को कहां रखा गया है? एफ और टू एफ के बीच में, यानी यहां ऑब्जेक्ट है। तो जो इसकी इमेज बनेगी एफ और टू एफ के बीच में ऑब्जेक्ट है तो जो उसकी इमेज बनेगी वो कहाँ बनेगी, बियॉन्ड टू एफ बनेगी, रियल बनेगी, है ना, इन्वर्टेड बनेगी और बड़ी बनेगी। तो यानी कि ये भी स्टेटमेंट ट्रू है और सही एक्सप्लेनेशन है। कैसे सही एक्सप्लेनेशन है? अरे अगर ऑब्जेक्ट को कॉन्वेक्स लेंस के सामने टू एफ और एफ के बीच में रखोगे तभी तो जो इमेज बनेगी वो रियल होगी और बड़ी होगी। तो ऊपर जो लिखा है कि कॉन्वेक्स लेंस रियल और मैग्नीफाइड इमेज बनाएगा, वो तभी तो बनाएगा जब टू एफ और एफ के बीच में हो। तो रीजन तो प्रॉपर दिया है, तो यानी आपका आंसर क्या होना चाहिए, ए आंसर होना चाहिए। दोनों ट्रू हैं और सही एक्सप्लेनेशन भी है। ठीक है, क्लियर। चलो question number 24, a ray passing through the centre of curvature of a concave mirror after reflection is reflected back along the same path. बिल्कुल ट्रू है। मिरर के केस में जो भी light ray centre of curvature से पास होती है वो मिरर से रिफ्लेक्ट होकर उसी रास्ते पर वापस लौट जाती है। और ऐसा क्यों होता है, रीजन देख लेते हैं। The incident ray falls on the mirror along the normal to the reflecting surface. बात बिल्कुल सही है और एक्सप्लेनेशन भी ट्रू है। कैसे? अरे भैया आपको पता है ना कि किसी मिरर के परपेंडिकुलर अगर कोई लाइट रे फॉल होती है तो अपने रास्ते को वापस रिट्रेस करती है। ऐसे आएगी तो ऐसे ही लौट जाएगी, क्योंकि एंगल आई और आर तो बराबर रखना है। तो जब एंगल आई जीरो है इस केस में तो एंगल आर को भी जीरो होना पड़ेगा, और जीरो तभी होगा जब उसी रास्ते पर नॉर्मली वो क्या हो जाए, वापस चली जाए। ठीक उसी तरह जब किसी मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर से कोई लाइट रे पास होती है और वो मिरर पर टकराती है तो वो नॉर्मली टकराती है, तो इसीलिए वो क्या हो जाती है, वापस लौट जाती है। तो ये रीजन बिल्कुल सही है, एसर्शन का सही एक्सप्लेनेशन है, तो हमारा आंसर क्या होगा, ए होगा। मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होने वाली लाइट रे वो वापस उसी रास्ते पर वापस क्यों आ जाती है, इसीलिए क्योंकि जब वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती है तो वो मिरर पे इंसिडेंट होती है परपेंडिकुलरली यानी नॉर्मली, और ऐसा जब भी होगा वो अपने रास्ते को वापस रिट्रेस करेगी। तो रीजन बिल्कुल सही लिखा है, तो हमारा आंसर क्या होगा, ए होगा। 25, concave lens always form virtual erect and enlarge image. Concave lens हमेशा वर्चुअल इरेक्ट और एनलार्ज इमेज बनाता है, तो बात सही है। वर्चुअल इमेज बनाता है, बात सही है। इरेक्ट बनाता है, बात सही है, लेकिन मैग्नीफाइड बनाता है, एनलार्ज बनाता है, ये बात गलत है। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, false. Concave lens virtual erect और डिमिनिश्ड इमेज बनाता है, ना कि एनलार्ज इमेज। तो ये फॉल्स हो गया, और जब भी फॉल्स हो गया तो एक ही ऑप्शन, एसर्शन फॉल्स, तो एक ही ऑप्शन सही होगा, डी ऑप्शन।
रीजन देख लेते हैं। A ray of light passing through the optical centre of a concave lens will emerge without any deviation. जी हाँ, ऑप्टिकल सेंटर से, किसी भी लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से अगर कोई लाइट रे पास होगी तो बिना किसी डेविएशन के गुजर जाएगी। बात बिल्कुल सही है, ट्रू है। तो असर्शन फॉल्स, रीजन ट्रू, तो ये ऑप्शन डी होगा, D is the right answer. ठीक है, चलो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26 पे। Mirror formula is valid in all situation for all spherical mirrors for all position of the object. ये जो मिरर फॉर्मूला होता है one upon V plus one upon U equal to one upon F, ये क्या हर स्फेरिकल मिरर के लिए वैलिड है और हर स्फेरिकल मिरर के सामने ऑब्जेक्ट कहीं भी रखा हो हर केस के लिए वैलिड है? For all spherical mirror and for all position of the object. जी हाँ, ट्रू। ये एनसीईआरटी की लाइन है। अब ये एनसीईआरटी की लाइन आपको एनसीईआरटी बुक में पढ़ने के बाद ही पता चलेगी, तो इसीलिए मैं कहता हूँ एनसीईआरटी बुक पढ़ो। एनसीईआरटी पढ़ोगे तो एनसीईआरटी बुक की लाइन का मतलब समझ में आएगा। तो जो हम फॉर्मूला पढ़ते हैं, याद रखो, जो हम फॉर्मूला पढ़ते हैं mirror formula one upon V plus one upon U is equal to one upon F, ये हर स्फेरिकल मिरर के लिए वैलिड है और हर ऑब्जेक्ट की पोजीशन के लिए वैलिड है। क्लियर? चलो, magnification is expressed as the ratio of height of image to the height of object. बिल्कुल, इमेज की हाइट और ऑब्जेक्ट की हाइट का रेशियो ले ले, वही मैग्निफिकेशन होता है, ये भी ट्रू है। तो दोनों ट्रू है, लेकिन सही एक्सप्लेनेशन तो है नहीं रीजन। तो यहाँ हमारा आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन होगा। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 27 पे, the formula connecting U, V and F for a spherical mirror is valid in all situation for all spherical mirror for all position of object. अभी हमने पढ़ा, जी हाँ, ये तो वैलिड है। मिरर फॉर्मूला हमारे हर स्फेरिकल मिरर के हर पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट के लिए वैलिड है। ठीक है, क्लियर। अब आपको यहां बताना है रीजन अब क्या होगा। रीजन में क्या लिखा है? Law of reflection are strictly valid for plane surfaces. Law of reflection केवल स्ट्रिक्टली का मतलब, अभी देखो ये लाइन का मतलब होता है स्ट्रिक्टली मतलब ओनली, केवल प्लेन मिरर में लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन अप्लाई होता है, स्फेरिकल मिरर में लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन अप्लाई नहीं होता, इसका मतलब ये है। तो क्या ये बात सही है? गलत है। लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन तो प्लेन मिरर में भी अप्लाई होता है और स्फेरिकल मिरर में भी अप्लाई होता है, चाहे वो कॉन्वेक्स मिरर हो या कॉनकेव मिरर। लेकिन यहां बोला था स्ट्रिक्टली वैलिड फॉर, यानी only valid for plane mirror, तो ये तो गलत है। अब ये लाइन कितनी, इसको समझना पड़ेगा। अब क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के बाद ही आप ऐसे स्टेटमेंट का मतलब समझते हो। ठीक है, तो ये आपका फॉल्स हो गया, एसर्शन ट्रू हो गया, तो हमारा आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन होगा। A is true, R is false.
ठीक है, क्लियर। चलिए question number 28, convex lens always form diminished virtual image of the object. Convex lens हमेशा डिमिनिश्ड और वर्चुअल इमेज ऑफ ऑब्जेक्ट का बनाता है। सही है कि गलत? गलत है सर। कॉन्वेक्स लेंस तो वर्चुअल इमेज बनाता है, हाँ बनाता है, लेकिन वो वर्चुअल इमेज एनलार्ज यानी मैग्नीफाइड होती है, डिमिनिश्ड नहीं होती। तो हमारा असर्शन तो फॉल्स हो गया। रीजन में क्या लिखा है? Convex lens can form both real and virtual images, true. तो असर्शन फॉल्स, रीजन ट्रू, हमारा आंसर क्या होगा? डी होगा। ठीक है, क्लियर। चलो आगे चला जाए। असर्शन में क्या लिखा है? The magnification produced by concave lens, concave mirror, sorry, the magnification produced by concave mirror can have both minus and plus sign. Concave mirror जो मैग्निफिकेशन प्रोड्यूस कर सकता है इमेज की, उस मैग्निफिकेशन का साइन माइनस भी हो सकता है और प्लस भी हो सकता है। बात सही है क्या? बात बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि मैग्निफिकेशन जो कॉनकेव मिरर है वो रियल इमेज भी बनाता है, वर्चुअल इमेज भी बनाता है। तो जब इमेज रियल बनेगी तो मैग्निफिकेशन का साइन माइनस होगा, और जब इमेज वर्चुअल बनेगी तो मैग्निफिकेशन का साइन प्लस होगा। तो यानी स्टेटमेंट ट्रू है। रीजन में क्या लिखा है? Concave mirror can form both real and virtual images. ये बात सही है, और ये बात सही है और सही एक्सप्लेनेशन भी है। कॉनकेव मिरर दोनों टाइप की इमेज बना सकता है, हाँ, और इसीलिए मैग्निफिकेशन का साइन भी माइनस और प्लस हो सकता है, क्योंकि रियल इमेज के केस में माइनस और वर्चुअल इमेज के केस में प्लस। तो रीजन जो है वो सही एक्सप्लेनेशन है कि कॉनकेव मिरर क्योंकि दोनों टाइप की इमेज बनाता है, रियल और वर्चुअल, इसीलिए मैग्निफिकेशन का साइन भी माइनस और प्लस हो सकता है। तो रीजन बिल्कुल सही है, एक्सप्लेनेशन है, A option is the right answer. ठीक है, चलो question number 30, object distance from the mirror is always taken negative. Object की डिस्टेंस मिरर से हमेशा क्या लेते हैं? नेगेटिव लेते हैं, बिल्कुल true. The object is always placed to the left of the mirror according to the new Cartesian sign convention. कभी आपने सोचा है यू का साइन हमेशा माइनस होता है, क्यों होता है? इसीलिए क्योंकि मिरर को हम हमेशा, मिरर के सामने ऑब्जेक्ट को हमेशा कहाँ रखते हैं? राइट साइड रखते हैं कि लेफ्ट साइड? तो आप कहोगे लेफ्ट साइड। तो डिस्टेंस कहाँ से मेजर करना है? मिरर के पोल से। तो पोल से जब आप ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस मेजर करोगे तो आपको किधर जाना पड़ेगा? राइट साइड की लेफ्ट साइड? आपको लेफ्ट साइड जाना पड़ेगा। और जब भी आप लेफ्ट साइड डिस्टेंस मेजर करोगे, डिस्टेंस का साइन क्या लोगे? माइनस। तो क्योंकि ऑब्जेक्ट मिरर के क्या है, लेफ्ट साइड है, इसीलिए ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस हमेशा माइनस लिया जाता है, निगेटिव लिया जाता है। तो ये रीजन बिल्कुल सही भी है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। तो हमारा आंसर क्या होगा? ए होगा।
ठीक है, बात क्लियर हुई। ऑब्जेक्ट हमेशा कॉन्वेक्स मिरर या कॉनकेव मिरर के लेफ्ट साइड होता है, तो जिसकी डिस्टेंस पोल से लेफ्ट साइड मेजर करोगे तो साइन क्या लोगे, माइनस लोगे, इसीलिए ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हमेशा नेगेटिव होती है। चलो क्लियर। तो अब हमने असर्शन रीजन के क्वेश्चन भी कर लिए। अब आता है सब्जेक्टिव क्वेश्चन। स्टार्ट करें, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सब्जेक्टिव क्वेश्चन है आपका कि एक 4 सेंटीमीटर टॉल ऑब्जेक्ट है, यानी जो गिवन है वो नोट कर लो। हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दिया है 4 सेंटीमीटर टॉल ऑब्जेक्ट, तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दिया है प्लस 4 सेंटीमीटर। क्यों प्लस? क्योंकि साइन कन्वेंशन ये कहता है कि ऑब्जेक्ट को हमेशा कहाँ रखते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर, और ऊपर जो भी डिस्टेंस होगी वो प्लस में मेजर करेंगे ना, तो ऑब्जेक्ट की हाइट हमेशा प्लस में होगी। ठीक है सर, आपने जो बोला हम समझ गए। Object is placed perpendicular to the principal axis of a convex lens of focal length 20 centimeter. तो कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ क्या होगा, प्लस में होगा, तो ये हो गया plus 20 centimetre. The distance of object from the lens is 15 centimetre. Object की डिस्टेंस लेंस से कितनी है, 15, तो ये माइनस ले लेंगे। Find the nature, position and size of the image. तो पहले पोजीशन निकालना होगा, फिर नेचर और फिर इमेज की साइज। तो क्या लगाएंगे फॉर्मूला, लेंस की मिरर फॉर्मूला। लेंस का क्वेश्चन है तो लेंस फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। तो लगाओ lens formula, one upon V minus one upon U is equal to one upon F, है ना। One upon V minus U कितना है, माइनस में, ये minus one upon fifty is equal to plus one upon twenty. फिर ये one upon V minus minus plus one upon fifteen equal to plus one upon twenty. Clear? ये हो जाएगा one upon V is equal to plus one upon twenty minus one upon fifteen. ठीक है, फिर इसको यहां सॉल्व करूं अगर, one upon V is equal to पंद्रह और बीस का एलसीएम लेना है, तो पंद्रह बीस का एलसीएम लो, सिक्सटी, सिक्सटी आ जाएगा। ट्वेंटी से कितने टाइम जाएगा, थ्री टाइम्स, और फिफ्टीन से फोर टाइम्स, ये हो जाएगा आपका माइनस वन अपॉन सिक्सटी। तो v का जो साइन आ जाएगा, डिस्टेंस आ जाएगा, वो माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर आ जाएगा। ठीक है, यानी इमेज का साइन माइनस है, माइनस का मतलब जिधर ऑब्जेक्ट है इमेज भी वहीं बन रही है, उधर ही बन रही है, यानी लेफ्ट साइड। और आप खुद ही यहां से भी देख सकते हैं, तो फोकल लेंथ 20 सेंटीमीटर है और ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस 15 सेंटीमीटर, यानी ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में रखा है।
और कॉन्वेक्स लेंस के सामने जब भी ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में ऑब्जेक्ट होगा तो उसकी इमेज किधर बनेगी, ऑब्जेक्ट के तरफ ही बनेगी, तो ऑब्जेक्ट का जो इमेज की डिस्टेंस है वो माइनस में आएगी, ठीक है। अब ये तो माइनस में आ गया, अब मुझे क्या निकालना है, nature of image and size of the image. तो नेचर ऑफ इमेज कैसे निकालेंगे, मैग्निफिकेशन निकालो। लेंस के केस में मैग्निफिकेशन क्या होता है, वी अपॉन यू। वी कितना है, माइनस सिक्सटी, यू कितना है, माइनस पंद्रह, तो ये माइनस माइनस कट गया, ये आ गया प्लस फोर। तो प्लस क्या बता रहा है कि इमेज जो है वो वर्चुअल है, इरेक्ट है और वैल्यू फोर है, यानी वन से ज़्यादा। तो मैग्निफिकेशन की वैल्यू फोर मतलब वन से ज़्यादा, तो मतलब मैग्नीफाइड इमेज। तो ये बता रहा है कि ये मैग्नीफाइड इमेज है। मैग्नीफाइड कह लो, एनलार्ज कह लो, कुछ भी लिखोगे आंसर सही होगा, या मैग्नीफाइड कहो या एनलार्ज कहो, ठीक है। अब मुझे हाइट ऑफ इमेज निकालना है, तो magnification is equal to height of image upon height of object. तो मैग्निफिकेशन हो गया plus four, height of image निकालना है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दिया था कितना, प्लस फोर, तो यहाँ से हाइट ऑफ इमेज कितनी हो जाएगी, plus sixteen cent, four four ज़ा सिक्सटीन, तो ये प्लस सिक्सटीन सेंटीमीटर, ठीक है। तो तीन हमारे आंसर निकल के आ गए, एक आंसर ये है, दूसरा आंसर ये है और तीसरा आंसर ये है, ठीक है। बहुत सिंपल है, कहीं कोई गलती, सब समझ में आ गया ना। तो अगर आपसे कोई गलती है तो कहाँ गलती है समझ लो, इस तरीके से सॉल्व करना है, क्लियर। चलो आगे चलते हैं, next question number thirty two. An object is placed at a distance of 60 centimeter from a concave lens of focal length 30 centimeter. Use lens formula to find the distance of image and draw a ray diagram to justify your answer. ठीक है, अब यहाँ क्या बोला है कि an object is placed at a distance of 60 centimeter, तो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस यानी u की वैल्यू दे रखी है minus sixty centimetre from a concave lens. Concave lens का फोकल लेंथ दे रखा है कितना, फोकल लेंथ देकर रखा है थर्टी सेंटीमीटर। तो कॉन्केव लेंस है ना, तो कॉन्केव लेंस का फोकल लेंथ माइनस होगा कि प्लस, माइनस होगा। क्या होगा, माइनस होगा। तो फोकल लेंथ हो गया माइनस थर्टी सेंटीमीटर। अब मुझे पहले पार्ट में क्या निकालना है, इमेज की डिस्टेंस निकालनी है, find the distance of image, v निकालना है। तो क्या लगाएंगे बताओ बहादुरो, सैम बहादुर बताओ क्या होगा। तो यहां हमको लेंस फार्मूला लगाना पड़ेगा, one upon v minus one upon u equal to one upon f, ठीक है। वन अपॉन वी माइनस यू कितना है, minus one upon sixty equal to minus one upon thirty, ठीक है। One upon v minus minus plus one upon sixty equal to minus one upon thirty.
ठीक है, फिर इसको सॉल्व करेंगे तो one upon V is equal to minus one upon thirty minus one upon sixty. ठीक है, फिर ये हो जाएगा one upon V is equal to thirty और सिक्सटी का अगर आप एलसीएम लोगे तो कितना आएगा, two fifteen, two thirty, fifteen, fifteen, three, five, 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 one, one, two या फोर, फोर टू या ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव सिक्सटी, ये आएगा सिक्सटी। थर्टी से टू टाइम्स जाएगा माइनस टू, सिक्सटी से वन टाइम्स जाएगा तो ये माइनस वन, ये हो जाएगा माइनस थ्री अपॉन सिक्सटी, तो ये कट जाएगा और v की वैल्यू आ जाएगी कितनी, माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो हमने ए पार्ट का आंसर निकाल लिया, find the distance of image from the lens. तो हमने लेंस से जो डिस्टेंस निकाली, ठीक है, वो इमेज की जो डिस्टेंस निकाली लेंस से, डिस्टेंस ऑफ इमेज, वो है माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर। ठीक है, अब draw a ray diagram to justify your answer. अब ये आंसर जरा ध्यान से देखो, फोकल लेंथ है तीस सेंटीमीटर और इमेज की डिस्टेंस बीस सेंटीमीटर। तो जरा इसको ध्यान में रखना। अब मैं यहाँ रे डायग्राम बना रहा हूँ, ये बी पार्ट का आंसर है। ये रहा कॉन्केव लेंस, है ना, ये रहा कॉन्केव लेंस, ठीक है, ये रहा प्रिंसिपल एक्सिस, ये रहा ऑप्टिकल सेंटर। ऑप्टिकल सेंटर से फोकस की बीच की दूरी फोकल लेंथ, अब फोकल लेंथ कितना दिया है देखो तीस सेंटीमीटर, माइनस तो अब साइन बता रहा है, डिस्टेंस कितना है तीस सेंटीमीटर, तो यानी कि यहां से यहां तक की दूरी, ये जो दूरी है ये तीस सेंटीमीटर है, और इमेज की डिस्टेंस कितनी है बीस सेंटीमीटर, यानी इमेज कहां बन रहा होगा, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में कहीं, यहां यहां कहीं बन रहा होगा। और इमेज ऑब्जेक्ट की दूरी कहां दिया है, ऑब्जेक्ट कहां है सिक्सटी सेंटीमीटर पे। तो अगर ये थर्टी है तो इतना दूरी और रख लें तो ये हो जाएगा टू एफ, तो ये थर्टी तो ये भी थर्टी, और यहां हमारा हो जाएगा क्या ऑब्जेक्ट, है कि नहीं, बात मानते हो कि नहीं, ये भी दूरी तो थर्टी होगा, तो ऑब्जेक्ट हो गया सिक्सटी, यहां से सिक्सटी सेंटीमीटर पे, इमेज कहां बन रहा है यहां से बीस सेंटीमीटर पे। तो इमेज कैसे बनेगा, एक लाइट रे क्या होगी, एक लाइट रे यहां से पैरेलल जाएगी और वो पैरेलल लाइट रे क्या होगी, डाइवर्ज हो जाएगी, और एक लाइट रे यहाँ ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगी और इस लाइट रे को पीछे बढ़ाओगे तो ये यहाँ मिलेगी और यहाँ बन जाएगा आपका क्या, इमेज।
ठीक है, समझ में आ गई बात? तो ये हमारे क्वेश्चन का आंसर है, बी पार्ट का रे डायग्राम हमने बना लिया। चलो क्वेश्चन नंबर 33, आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दो मीडिया का दिया है, पी एंड क्यू मीडिया का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू दिया हुआ है 1.33 एंड 2.52। फिर आपको मीडियम पी में लाइट की स्पीड दे रखी है और फिर पहले पार्ट में पूछा है कि what is the speed of light in medium Q, और दूसरे पार्ट में कहा है कि अगर angle of incidence for a ray of light travelling from medium P to Q is 0 degree, then what will be the path of light in the medium Q. तो पहले ए पार्ट को सॉल्व करते हैं, ठीक है। ए पार्ट में मुझे दो मीडियम है, तो यहाँ मैं मीडियम लिख देता हूँ। मीडियम क्या है दो, पी एंड क्यू, ठीक है सर, मीडियम दो है, ठीक है। अब इनके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की बात करें, एन की वैल्यू बात करें तो एन की वैल्यू यहाँ लिखी है, पी का कितना है 1.33, क्यू का कितना है 2.52, ठीक है, क्लियर। फिर अगर हम स्पीड की बात करें v, तो speed of light in medium P कितना है 2 इंटू टेन की पावर 8 मीटर पर सेकेंड, और speed of light in Q यानी वी क्यू, ये हमको निकालना है। कैसे निकालेंगे? बहुत आसानी से। हमको पता है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और स्पीड ऑफ लाइट में कैसा रिलेशन है, इनवर्स रिलेशन है। इनवर्स रिलेशन है, इसका मतलब अगर मैं N P upon N Q लिखूं, यानी refractive index of P upon refractive index of Q, तो ये किसके बराबर होगा? ये speed of light in Q upon speed of light in P के बराबर होगा। यहां P ऊपर तो यहां P नीचे, क्यों? रिलेशन इनवर्स है। P का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इधर ऊपर है तो P में लाइट की स्पीड जो होगी वो नीचे होगी, क्योंकि इनवर्स रिलेशन है, ठीक है। अब आपको इसमें से क्या-क्या पता है? आपको एनपी पता है, एनपी, आपको एनक्यू पता है, आपको वीपी पता है, आपको वीक्यू निकालना है, ये निकालना है। तो सारी वैल्यू रख दो और वीक्यू निकल जाएगा। तो मैं वैल्यू रखते हूँ, वैल्यू रखता हूँ मैं, तो ये 1.33 यहाँ हो जाएगा, एनक्यू यानी 2.52 यहाँ हो जाएगा, वीपी ये वैल्यू यहाँ हो जाएगी, और क्यू यानी speed of light in Q medium निकल जाएगा। तो रखो, चलो करो सॉल्व। तो ये हो जाएगा आपका 1.33 upon 2.52 is equal to V Q upon टू इंटू टेन की पावर एट, यही है ना? हाँ, one point three three upon two point five two is equal to V Q upon two into ten की पावर एट। तो यहाँ से वी क्यू क्या हो जाएगा, वी क्यू हो जाएगा आपका one point three three into two into ten की पावर एट अपॉन टू पॉइंट फाइव टू। ठीक है, अब इसको आप सॉल्व कर लेना, आंसर आ जाएगा आपका। ठीक है, समझ में आया? इस तरीके से मेरे पास अभी मैं इसको कैलकुलेट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आप कैलकुलेट करके निकाल सकते हो इसको बहुत आसानी से। ठीक है, क्लियर? तो ये आपकी स्पीड ऑफ लाइट आ जाएगी उस मीडियम में। तो ये पहले पार्ट का आंसर हो गया, ए हमने सॉल्व कर लिया। अब बी बोला है कि अगर लाइट पी से क्यू में जा रही है, बी पार्ट, ये मीडियम पी ये मीडियम क्यू, और लाइट पी से क्यू में जा रही है, और पी में जो लाइट का एंगल ऑफ इंसिडेंस है, एंगल ऑफ इंसिडेंस वो कितना है, जीरो डिग्री। तो अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो डिग्री है तो इसका मतलब क्या है, एंगल कहाँ से मेजर होता है, नॉर्मल से। तो अगर नॉर्मल से है तो अगर नॉर्मल ऐसे होगा तो उसके साथ जीरो बना रही है, इसका मतलब लाइट रे भी ऐसे ट्रेवल करेगी। तो फिर आगे क्यू में लाइट का पाथ क्या होगा? तो जब भी ऐसा केस होता है कि किसी दो मीडियम में लाइट जो इंसिडेंट हो रही है वो इसके दोनों मीडियम के इंटरफेस पर परपेंडिकुलर इंसिडेंट हो रही है, तो वो लाइट रे सीधी पास हो जाएगी। ऑब्लिकली यानी नॉर्मल के साथ किसी एंगल पे बनाती, यानी अगर ऐसा केस होता कि ये नॉर्मल नॉर्मल के साथ किसी एंगल पे बनाती तो वो टुवर्ड्स या अवे फ्रॉम नॉर्मल क्या होती, बेंड होती, क्योंकि वो किसी ऑब्लिकली इंसिडेंट हो रही है, है ना, वो नॉर्मल इंसिडेंट नहीं हो रही है। लेकिन ऐसा केस तो है नहीं, उसने क्वेश्चन में बोला है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो डिग्री है, यानी वो नॉर्मल के साथ जीरो बनाएगी, यानी वो परपेंडिकुलर इंसिडेंट हो रही है, तो वो सीधे ही चली जाएगी। तो ये आपका सही आंसर है। ठीक है, ये आंसर गलत है। ठीक है, ये होगा डायग्राम। चलो अब अगला क्वेश्चन क्या लिखा है, search mirror are mirrors that are used to look for hidden objects underneath the cars as shown in diagram. जैसे डायग्राम में कार के नीचे की चीजों को देखने के लिए हम जो सर्च मिरर यूज कर रहे हैं, ठीक है, वो सर्च मिरर यूज होता है इसलिए। अब the hidden objects can be easily spotted as the mirror provides a wider field of view. अब कार के नीचे के हिडन ऑब्जेक्ट्स को देखने के लिए हम सर्च मिरर इसलिए यूज करते हैं क्योंकि सर्च मिरर क्या करता है, वाइडर फील्ड ऑफ व्यू दिखाता है, मतलब बहुत ज्यादा एरिया का इमेज दिखाता है। तो वाइडर फील्ड ऑफ व्यू से क्या समझ में आया कि ये जो सर्च मिरर है वो कौन सा मिरर है, कॉन्वेक्स मिरर है। ये एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। अब आपने अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा। कॉन्वेक्स मिरर का फील्ड ऑफ व्यू यानी देखने का जो रेंज है ना वो बहुत ज़्यादा होता है।
बहुत ज़्यादा एरिया से वो लाइट को क्या करता है, एक्सेप्ट करता है, तो यानी उसका फील्ड ऑफ व्यू ज़्यादा है। तो सर्च मिरर में कौन सा इमेज है, अ, कौन सा मिरर है, कॉन्वेक्स मिरर। तो पहला क्वेश्चन पीछा है कि what type of mirror are generally use to make search mirror. तो पहले पार्ट का आंसर हमको पता चल गया, कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है। Next, with the help of a ray diagram describe the nature of image formed by the type of mirror identified in A. यानी ए में जो आपने मिरर को आइडेंटिफाई किया, वो जो इमेज बना रहा है उसका आप रे डायग्राम बनाइए। अब आप ये बताइए, अगर ये, अगर ये कॉन्वेक्स मिरर है तो ये जो कार का अंडर का एरिया है, कार के नीचे का एरिया, वो क्या हो गया, जिसको वो देख रहा है वो ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव कर रहा है। तो क्या ऑब्जेक्ट मिरर से इन्फिनिटी दूरी पर है? नहीं, इन्फिनिटी दूरी पर नहीं है। तो हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो इन्फिनिटी पे नहीं है, मुझे पता चल गया, ठीक है। अब उसका रे डायग्राम बनाना है तो बहुत आसानी से बना लेंगे, ठीक है। तो ए, हमारे ए पार्ट का आंसर हो गया कॉन्वेक्स मिरर, और बी पार्ट का हमको डायग्राम बनाना है, तो ये रहा हमारा कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है। ये रहा इसका प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है, ये रहा फोकस, ये रहा टू सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। अब हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो इन्फिनिटी पे नहीं है, तो इन्फिनिटी पे नहीं है इसका मतलब हम उसको इन्फिनिटी के अलावा कहीं भी मान सकते हैं। तो हमने मान लिया ऑब्जेक्ट मेरा हमारा यहाँ है, तो इन्फिनिटी नहीं है। तो यहाँ से जो लाइट रे पैरेलल आएगी, यहाँ से जो लाइट रे पैरेलल आएगी, है ना, वो ऐसे टकराएगी और वो वापस ऐसे लौट जाएगी, है कि नहीं। तो ये इसको बढ़ाएंगे तो वो यहाँ आएगा, क्लियर है कि नहीं? बताओ बच्चा, यहां से जो लाइट रे आएगी वो टकरा कर ऐसे चली जाएगी, क्लियर। अब एक और लाइट रे चाहिए, एक लाइट रे और चाहिए, तो अगर हम लाइट रे कहाँ माने, अगर हम इसको यहां माने कि ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से गुजर रही है, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से गुजर के क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर से गुजरेगी तो अपने पाथ को क्या करेगी, रिट्रेस करेगी, है ना। तो अगर मैं इसको ऐसे बनाता हूँ, लाइट रे ऐसे आ रही है, तो ये अपने ऐसे वापस लौट जाएगी ऑब्लिकली। तो इसको मैं अगर पीछे बढ़ाऊंगा तो कहीं ना कहीं मेरी जो ऑब्जेक्ट की इमेज बन रही है वो कहीं यहाँ बन रही है, है ना, बन रही है कि नहीं? यानी बिटवीन पोल एंड फोकस। तो यही हमारा ऑप्शन है, यही हमारा केस है कि हमारा ऑब्जेक्ट की जो इमेज बनेगी वो ऐसी बनेगी। बात समझ में आ गई? तो कॉन्वेक्स मिरर हमेशा कैसी इमेज बनाता है? वर्चुअल इमेज बनाता है, इरेक्ट इमेज बनाता है और छोटी इमेज बनाता है। तो ये देखो, ये इमेज बनेगी। फोकस पे कब बनती? जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे होता। लेकिन अगर इन्फिनिटी पे नहीं है, थोड़ा और आगे है कहीं भी, तो फिर वो फोकस और पोल के बीच में बनेंगे कहीं यहाँ। ठीक है, ये हमारा डे डायग्राम है, देख लो। ठीक है, देख लो, देख लो इमेज कहाँ बन रही है? फोकस और पोल के बीच में, वर्चुअल और इरेक्ट बन रही है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। फिर हमको नेचर भी बताना था, नेचर हमको समझ में आ गया, वर्चुअल, इरेक्ट और डिमिनिश्ड, तो ये हमारा नेचर है। Next question number 35, if the image of an object formed by a mirror is real, inverted and is of magnification minus 1, if the image is at the distance of 30 centimeter from the mirror, where is the object placed? बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ध्यान से देखो। The image of an object formed by a mirror is real, inverted and is of magnification minus 1. तो जो मिरर है वो कैसी इमेज बना रहा है? रियल और इन्वर्टेड, और मैग्निफिकेशन है कितना? माइनस वन। तो वन क्या बता रहा है? वन इस बात को बता रहा है कि इमेज की जो साइज है, image size is equal to object size, है कि नहीं? मैग्निफिकेशन का वैल्यू वन का मतलब यही है कि ऑब्जेक्ट और इमेज का साइज बराबर है। और इमेज है कैसी? रियल। तो रियल इमेज हमेशा कौन सा मिरर बनाता है? कॉनकेव मिरर बनाता है। और कॉनकेव मिरर के केस में ऐसा कब होगा जब इमेज और ऑब्जेक्ट की साइज बराबर हो? ऐसा तब होगा जब ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हो? सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। तो मेरे पहले क्वेश्चन का आंसर आ गया कि where is the object placed, object कहाँ रखा है? सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। ठीक है, मतलब मेरे कहने का मतलब ये है, ये कॉनकेव मिरर, ठीक है, ये प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है, ये फोकस, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर पे आप ऑब्जेक्ट रखोगे तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही क्या बनेगी? इमेज बनेगी। तो अगर ये ऑब्जेक्ट है ये ऑब्जेक्ट है तो ये इमेज है, ठीक है। तभी तो मैग्निफिकेशन क्या आएगा, वन के बराबर आएगा और मैग्निफिकेशन का साइन वन आएगा। क्यों? क्योंकि इमेज रियल है। अब आपको क्या बोला था कि इमेज की डिस्टेंस दे रखी है, ये इमेज, और इमेज की डिस्टेंस कहाँ से, पोल से दे रखी है तीस सेंटीमीटर, तो ये माइनस होगी। तो आप आपसे पूछा है where is the object place, तो ऑब्जेक्ट सी पर है और डिस्टेंस के फॉर्म में बताएंगे तो तीस सेंटीमीटर दूरी पर है, वो भी माइनस में, तो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस भी माइनस में हो जाएगी। तो यू भी माइनस थर्टी, वी भी माइनस थर्टी, ठीक है। तो यहाँ मेरे पहले पार्ट का आंसर आ गया, the object is placed at C, that is thirty centimeter in front of mirror, ठीक है। चलो अब बी पार्ट का answer, find the position of image if the object is now moved twenty centimeter towards the mirror. अगर हम ऑब्जेक्ट को बीस सेंटीमीटर आगे ले जाएं, अगर ऑब्जेक्ट को हम बीस सेंटीमीटर आगे ले जाएं तो जो इमेज बनेगी वो उसका पोजीशन बताना है और इमेज का नेचर बताना है। तो जरा सोचो, अगर पोल से लेकर सेंटर ऑफ कर्वेचर की डिस्टेंस थर्टी सेंटीमीटर है तो मतलब ये पंद्रह हुआ और ये पंद्रह हुआ, है ना। और अगर ऑब्जेक्ट को, object is now moved twenty centimetre towards the mirror, तो मैं अगर ऑब्जेक्ट को यहां से यहां पे ले आऊं फोकस पे, तो मैं कितना आगे चला, पंद्रह, और मुझे कितना ले जाना है, बीस, मतलब मुझे पांच और ले जाना होगा आगे। तो यानी अब जो ऑब्जेक्ट होगा वो मेरा पोल और फोकस के बीच में आ गया। बीच में मतलब एग्जैक्टली मिड में नहीं, मतलब पोल और फोकस के कहीं ना कहीं बीच में, बीचों बीच नहीं, एकदम एग्जैक्टली बिटवीन नहीं, है ना। तो अब इसका मैं अगर रे डायग्राम थोड़ा सा बनाऊं तो इसका मतलब ये है कि अगर ये है कॉन्केव मिरर, ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक है, और ये हो गया फोकस, ये हो गया सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो मेरा जो ऑब्जेक्ट है वो कहीं ना कहीं यहां है। ये तीस था, मैंने ऑब्जेक्ट को बीस सेंटीमीटर आगे ले गया तो ये पंद्रह सेंटीमीटर है ना, तो ये पांच, मतलब पंद्रह ये हो गया, पांच ये हो गया, तो टोटल कितना, बीस मीटर में आगे चला, है कि नहीं, ठीक है। ये मेरा ऑब्जेक्ट का पोजीशन है। तो ऑब्जेक्ट का पोजीशन मेरा जो है वो माइनस ट्वेंटी हो गया, सॉरी तीस में बीस आ गया, माइनस टेन, माइनस टेन है कि नहीं? समझ में आया? अरे भैया मेरा ऑब्जेक्ट अभी कित कहाँ था, 30 सेंटीमीटर दूरी पर, मैं अब इसे 20 सेंटीमीटर आगे ले जाता हूँ, तो 30 में 20 घटा दो, क्योंकि मैं अगर इसको मिरर की तरफ ले जाऊंगा, क्वेश्चन में क्या बोला है, object is now moved 20 centimetre towards the mirror, तो मैं ऑब्जेक्ट को मिरर के टुवर्ड्स ले जाऊंगा तो डिस्टेंस कम होगी ना। तो अगर मैं 20 सेंटीमीटर ले जा रहा हूं तो 30 में 20 सेंटीमीटर कम हो जाएगा, तो बचेगा कितना, 10 सेंटीमीटर। तो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कितनी हो गई, माइनस टेन। फोकल लेंथ तो वही होगा जो पहले था, है ना, फोकल लेंथ वही होगा जो पहले था। फोकल लेंथ यहां से कितना निकल के आ रहा है, 15, तो फोकल लेंथ हो जाएगा माइनस पंद्रह। फोकल लेंथ हो जाएगा, ये पूरी ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, अरे भैया ये पोल से, ये क्या है, ये पोल है ना, पोल से फोकस के बीच की दूरी यानी फोकल लेंथ ये कितनी होगी, ये तो 15 ही होगी, ये तो 15 होगी, और ये कितनी होगी, ये 10 होगी। तो फोकल लेंथ हो गया आपका माइनस फिफ्टीन, माइनस क्यों, क्योंकि कॉन्केव मिरर है। अब आपको v निकालना है, क्या लगाओगे, mirror formula, one upon v plus one upon u is equal to one upon f, ठीक है। One upon v plus u कितना है, minus one by ten is equal to one upon f, f कितना है, माइनस फिफ्टीन, ये हो जाएगा one upon v minus one upon ten is equal to minus one upon fifteen, ठीक है, क्लियर। अब इसको सॉल्व करता हूँ, ये इधर जाएगा तो ये हो जाएगा one upon v is equal to minus one upon fifteen, ये उधर जाएगा प्लस वन अपॉन टेन, ठीक है। फिर हो जाएगा one upon v is equal to पंद्रह और दस का एलसीएम तीस आएगा, तीस पंद्रह, ये हो जाएगा दो पाँच, हो जाएगा तीन पाँच पाँच, ये हो जाएगा पाँच एक एक, टू थ्री जा सिक्स, फाइव सिक्स जा थर्टी, हाँ तीस, फिफ्टीन टू जा टेन थ्री जा, ये हो जाएगा प्लस वन बाई थर्टी। तो v का जो वैल्यू हो जाएगा वो हो जाएगा आपका प्लस थर्टी सेंटीमीटर। प्लस आना ही था क्योंकि जो अब इमेज बनेगी वो इमेज कहाँ बनेगी, इमेज वो बनेगी वो यहाँ बनेगी मिरर के पीछे, ठीक है। तो ये आपकी इमेज बनेगी v। तो इसका साइन क्या होगा, आप पोल से राइट जाओगे तो साइन क्या लोगे, प्लस, तो देखो प्लस आ गया थर्टी सेंटीमीटर। तो हमने पोजीशन इमेज की निकाल ली, लेकिन अभी नेचर ऑफ इमेज बताना है, तो नेचर बताने के लिए मैग्निफिकेशन निकालना होगा। लगाओ मैग्निफिकेशन क्या होगा, मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला मिरर के केस में क्या है, तो magnification is equal to, magnification का फॉर्मूला क्या है बताओ, मिरर के केस में m is equal to minus v upon u। Minus v कितना था, v था प्लस थर्टी, यू, यू कितना है? माइनस टेन, ये कट जाएगा और मैग्नीफिकेशन आ जाएगा आपका, ये जीरो जीरो कट जाएगा, प्लस थ्री आ जाएगा। तो प्लस ये बता रहा है कि इमेज आपकी वर्चुअल है और इरेक्ट है, और थ्री यानी वन से बड़ी यानी मैग्नीफाइड है। ठीक है, क्लियर। तो ये हमारे क्वेश्चन का आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, चलें सॉल्व करें। क्या लिखा है? Student wants to determine the focal length of a device X by focusing the image of a distant object on a screen placed 20 centimeter from the device on the same side as the object. यानी मुझे एक डिवाइस की मदद से क्या करना है, मुझे एक डिस्टेंट ऑब्जेक्ट, एक डिस्टेंट ऑब्जेक्ट की जो इमेज बनानी है वो इमेज ऐसी बनानी है कि वो इमेज स्क्रीन पे बन जाए। तो मैं स्क्रीन को कहाँ रखूं, ठीक है, और जो इमेज होनी चाहिए वो उधर ही बननी चाहिए जिधर ऑब्जेक्ट है। यानी जो डिवाइस है वो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट, डिस्टेंट मतलब, डिस्टेंट का मतलब ही होता है कि ऑब्जेक्ट बहुत दूरी पर है, यानी इन्फिनिटी पर, जैसे कि सन। तो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट की जो इमेज बनेगी वो इमेज उधर ही बने जिधर ऑब्जेक्ट है। तो आपको ये बताना है कि मैं स्क्रीन को कहाँ रखूं। तो पहली बात, आपको जब भी ऐसा क्वेश्चन आए कि स्क्रीन कहाँ रखूं, तो स्क्रीन वहीं रखो जहां इमेज बन रही है, क्योंकि जहां इमेज बनेगी उस जगह पर स्क्रीन रखोगे तो वो इमेज स्क्रीन पर बनेगी और स्क्रीन पर इमेज बनेगी तो आपको दिखाई देगी। ठीक है, यानी कि यहां image distance is equal to screen distance, image distance is equal to screen distance. यानी स्क्रीन कितने दूरी पर रखें, जितने दूरी पर इमेज है। मतलब समझ में आया? क्लियर? तो हाँ, ये बात समझ में आ गई। तो यानी कि अब बोला है कि स्क्रीन कहाँ रखे हैं, 20 सेंटीमीटर दूरी पर, on a screen placed 20 centimetre from the device. तो डिवाइस से 20 सेंटीमीटर दूरी पर क्या है, स्क्रीन है। तो स्क्रीन अगर 20 सेंटीमीटर दूरी पर है, यानी इमेज भी कहां बन रहा है, 20 सेंटीमीटर दूरी पर। और स्क्रीन किधर है, on the same side as the object, जिधर ऑब्जेक्ट है उधर ही स्क्रीन है। तो भैया ऑब्जेक्ट कौन सा होगा बताओ? तो अगर मुझे जिधर ऑब्जेक्ट है उधर ही स्क्रीन रखनी है और उधर इमेज बनाना है, तो ऐसा तभी पॉसिबल होगा जब आपका मिरर हो, और वो भी कौन सा, कॉनकेव मिरर हो।
है ना। तो मेरा जो नेम द डिवाइस एक्स, तो मेरा डिवाइस एक्स क्या है, कॉनकेव मिरर, ठीक है। तो मेरे पहले पार्ट का तो आंसर मिल गया, कॉनकेव मिरर, ठीक है। अब पूछा है what will be its focal length. अब बताओ डिस्टेंट ऑब्जेक्ट से जो लाइट रेज आएंगी वो क्या होंगी, पैरेलल, ठीक है। डिस्टेंट ऑब्जेक्ट से जो लाइट रेज आएंगी वो पैरेलल होंगी, और पैरेलल होकर ये रिफ्लेक्ट होंगी तो किधर से पास होंगी, तो आपको पता है ये पास होंगी एक पॉइंट से, और उस पॉइंट को हम कहेंगे क्या, फोकस, ठीक है। और यही फोकस पे, इसी फोकस पे क्या बनेगी, इमेज बनेगी, और इमेज की दूरी दे रखी है 20 सेंटीमीटर, तो डिस्टेंस कहां से मेजर करेंगे, पोल से। तो ये जो दूरी है, ये जो दूरी है, ये दूरी हमारी निकल गई इमेज की डिस्टेंस, तो इमेज यहां बन रही है, तो पोल से इमेज की दूरी 20 सेंटीमीटर, यानी ये दूरी 20 सेंटीमीटर है, और पोल से फोकस के बीच की दूरी फोकल लेंथ ही होता है, तो हमारा फोकल लेंथ भी क्या होगा, 20 सेंटीमीटर, और कॉनकेव मिरर है तो माइनस में, तो हमारे बी पार्ट का आंसर क्या होगा, what will be its focal length, तो फोकल लेंथ क्या होगा, focal length will be minus twenty centimetre, ठीक है। ये फोकल लेंथ पोल और फोकस के बीच की दूरी, और इमेज भी फोकस पे बन रही है तो इमेज की भी डिस्टेंस हो गई माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर। बात समझ में आई? तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है कि आपका डिवाइस जो होगा वो कॉनकेव मिरर होगा। लेकिन अगर क्वेश्चन में ये होता कि हमें स्क्रीन रखनी है डिस्टेंट ऑब्जेक्ट की ताकि जो इमेज बने वो डिवाइस के पीछे बने, तब आपको कॉन्वेक्स लेंस यूज करना पड़ता, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर आपको सामने इमेज बनानी है, जिधर ऑब्जेक्ट है उधर ही इमेज बनानी है, तो कॉनकेव मिरर यूज करो, और ऑब्जेक्ट लेफ्ट साइड है, इमेज आपको राइट साइड बनानी है, तो कॉन्वेक्स लेंस यूज करो, तब होगा काम, ठीक है। चलो question number 37, what is mean by power of a lens. Power of lens का मतलब क्या है भाई, कन्वर्जेंस या डाइवर्जेंस की जो डिग्री है किसी लेंस की, वही लेंस की पावर होती है, और इसे हम डिफाइन कर सकते हैं रेसिप्रोकल ऑफ फोकल लेंथ, ठीक है। तो यही आपको लिख देना था, what is power of lens. Power of lens is defined as the degree of convergence और divergence of light rays achieved by a lens. ये एनसीईआरटी में ये लाइन लिखी है, अगर ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन आ गया आपके बोर्ड एग्जाम में तो आपको भी यही लिखना होगा, ठीक है। अब क्वेश्चन में बोला है कि आपको दो लेंस दिए हैं, L1 और L2, दोनों का पावर दिया है, तो state the nature and focal length of each lens. तो अब इस पार्ट को सॉल्व कर लेते हैं, है ना। क्लियर, बात समझ में आई?
तो यहाँ दो लेंस है, कौन सा कौन सा, एक है एल वन और दूसरा है एल टू। क्लियर? दोनों लेंस का पावर नोट कर लो। तो इसका है प्लस टेन डायप्टर, इसका है माइनस फाइव डायप्टर, यही है ना? ठीक है। अब दोनों का नेचर बताना है, तो अगर मुझे नेचर बताना हो तो ये बताओ, नेचर मतलब कन्वर्जिंग या डाइवर्जिंग। तो अगर पावर प्लस में है तो लेंस कौन सा हुआ? कॉन्वेक्स लेंस। और लेंस अगर कॉन्वेक्स है तो उसका नेचर क्या होगा? कन्वर्जिंग। तो यहाँ पहले लेंस का होगा नेचर कन्वर्जिंग। दूसरा लेंस का पावर माइनस में है तो माइनस में पावर किसका होता है? कॉन्केव लेंस का। कॉन्केव लेंस का नेचर होता है डाइवर्जिंग। तो जो हमारा दूसरा लेंस है वो डाइवर्जिंग नेचर का है। ठीक है। अब हमें फोकल लेंथ बताना है, तो फोकल लेंथ क्या होता है? वन अपॉन पावर। ठीक है, वन अपॉन पावर कितना है? प्लस टेन, तो ये मीटर में आ जाएगा फोकल लेंथ। और सेंटीमीटर में निकालना है तो हंड्रेड बाई टेन कर देंगे तो ये आ जाएगा प्लस टेन सेंटीमीटर। ठीक है, यहां अगर निकालना हो फोकल लेंथ तो फोकल लेंथ हो जाएगा one upon P. P power कितना है? माइनस, तो ये हो जाएगा one upon minus five metre में। सेंटीमीटर में निकालना हो तो ये हंड्रेड अपॉन फाइव और माइनस लग जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका फोकल लेंथ कितना? माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो दोनों लेंस का हमने नेचर और फोकल लेंथ हमने निकाल के बता दिया। नेचर ये हो गया, फोकल लेंथ ये हो गया। ध्यान रखना, पावर प्लस में तो फोकल लेंथ भी प्लस में, पावर नेगेटिव में तो फोकल लेंथ भी माइनस में। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पे आ गए हम लोग। ठीक है, an object is placed at a thirty centimetre from a concave lens of focal length thirty centimetre. Use lens formula to determine the distance of object from the distance of image from the lens. List three characteristic of the image and draw a label diagram to justify your answer. तो आप पहले पार्ट को सॉल्व करते हैं, लेकिन डिटेल्स देख लेते हैं। ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है बेटा? At a distance of thirty centimetre from a concave lens. तो पहली बात लेंस का क्वेश्चन है और ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हमेशा माइनस होती है, तो minus thirty centimetre. Focal length तीस दिया है, तो कॉन्केव लेंस का फोकल लेंथ माइनस में होता है, तो ये हो गया माइनस थर्टी सेंटीमीटर। अब आपको वी निकालना है, है ना, तो निकाल लेते हैं वी। लगाओ कौन सा फॉर्मूला? Lens formula.
One upon V minus one upon U is equal to one upon F. Clear? One upon V minus, फिर यू क्या है माइनस में, तो ये minus one upon thirty is equal to F minus one upon thirty. इसको सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा वन अपॉन वी, ये माइनस और ये माइनस प्लस में, plus one upon thirty is equal to minus one upon thirty. Clear? अब इसको मैं उधर ले जाऊं तो ये हो जाएगा माइनस वन अपॉन थर्टी, ये भी माइनस वन अपॉन थर्टी, यानी ये हो जाएगा माइनस टू अपॉन थर्टी, यानी ये हो जाएगा माइनस वन अपॉन फिफ्टीन। तो जो v की निकलेगी वैल्यू, वो v की वैल्यू कितनी निकलेगी, माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर। ठीक है, माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर। क्लियर? तो हमारा पहला क्वेश्चन कि use lens formula to determine the distance of image, तो इमेज की डिस्टेंस आ गई कितनी, माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर। बात समझ में आई कि नहीं? हाँ सर आ गई। ठीक है, अब हमें क्या बताना है, list three characteristics of the image. तीन कैरेक्टरिस्टिक मतलब इमेज का अगर हम नेचर बता दें तो वो तीन प्रॉपर्टी तीन कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगी। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए ना कि कैरेक्टरिस्टिक बताओ, प्रॉपर्टी बताओ, मतलब इमेज की वो आपसे क्या पूछ रहा है, नेचर, यानी पोजीशन का नेचर। नेचर का मतलब कि वर्चुअल इरेक्ट है कि रियल इन्वर्टेड है, मैग्नीफाइड है कि डिमिनिश्ड है। तो तीन कैरेक्टरिस्टिक मैं कैसे बताऊंगा, मुझे निकालना होगा मैग्नीफिकेशन। तो यहाँ सेकंड पार्ट सॉल्व कर रहा हूँ, ये पहला पार्ट था, अब मैं सेकंड पार्ट सॉल्व कर रहा हूँ। मैग्नीफिकेशन का लेंस के केस में फॉर्मूला होता है क्या, V upon U. V कितना है माइनस पंद्रह, यू कितना है माइनस तीस, तो ये माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा प्लस वन अपॉन टू। तो प्लस का मतलब कि इमेज जो है वो वर्चुअल है और इरेक्ट है, और वन अपॉन टू का मतलब है m की वैल्यू वन से कम है, मतलब डिमिनिश्ड इमेज है। यही तीन प्रॉपर्टी हो गई। वो तीन प्रॉपर्टी क्या हो गई इमेज की, पहली प्रॉपर्टी वर्चुअल है, दूसरी प्रॉपर्टी इरेक्ट है, तीसरी प्रॉपर्टी डिमिनिश्ड है। ठीक है, ये सेकंड पार्ट का आंसर हो गया। अब थर्ड पार्ट में इसी को डायग्राम के फॉर्म में दिखाना है कि अगर आपका ऑब्जेक्ट 30 सेंटीमीटर दूरी पर है, फोकल लेंथ 30 सेंटीमीटर है और इमेज कहाँ बन रहा है 15 सेंटीमीटर पे, तो आप इसे रे डायग्राम के थ्रू बताइए। तो रे डायग्राम चलो बनाते हैं, तीसरे पार्ट का आंसर सॉल्व करते हैं। तो रे डायग्राम बनाना बहुत ज़रूरी है। तो लेंस कौन सा था, कॉन्केव लेंस, तो कॉन्केव लेंस आइए बनाते हैं।
ठीक है, ये रहा प्रिंसिपल एक्सिस, बीचों बीच गुजर रहा है, ठीक है, ये रहा ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है, ये रहा एफ, ये रहा टू एफ, ये रहा एफ, ये रहा टू एफ, ठीक है। अब ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच की दूरी, फोकल लेंथ कितना दिया है, 30 सेंटीमीटर। ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कहाँ है, 30 सेंटीमीटर, है ना। तो ऑब्जेक्ट हमारा फोकस पे रखा है, इसका मतलब ये रहा हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट से एक लाइट रे निकलेगी सीधे, वो तो डाइवर्ज हो जाएगी, और एक लाइट रे है ना, इसको पीछे बढ़ाएंगे, एक लाइट रे जो सीधे पास होगी ऑप्टिकल सेंटर से वो सीधे गुजर जाएगी। तो ये दोनों लाइट रे कहाँ मिल रही है, यहां मिल रहे हैं, तो यहां हमारा क्या बनेगा, ये बनेगा इमेज। इमेज की डिस्टेंस कम होगी, तो देखो ऑब्जेक्ट 30 पर है तो इमेज की डिस्टेंस कितनी है, 15 ही है, है ना। ये ऑब्जेक्ट है हमारा, ये इमेज है, ये हमारा रे डायग्राम है, हो गया सॉल्व। चलो क्वेश्चन नंबर 39, ए लेंस फॉर्म से, ये लेंस है, ये इस ऑब्जेक्ट का स्क्रीन पर कैसी इमेज बना रहा है, ब्लर इमेज बना रहा है, ठीक है। A lens forms a blur image of an object on the screen as shown below. ये ऑब्जेक्ट, ये लेंस, ये स्क्रीन, और इस स्क्रीन पर इस ऑब्जेक्ट की जो लेंस है वो कैसी इमेज बना रहा है, ब्लर इमेज बना रहा है। तो what changes can you make to the following to form a sharp and in focus image on the screen. Screen पर शार्प इमेज बने ऐसा आप इनमें से क्या चेंज कर सकते हो इन दोनों चीजों में। तो पहला चेंज आपको करना है ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस में, और दूसरा चेंज कर सकते हो lens, focal length of lens में। तो इन दोनों में ऐसा क्या चेंज करोगे कि जो स्क्रीन पर इमेज बने वो शार्प इमेज बने। तो अगर मैं ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस को क्या करूं, ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस को बढ़ा दूं, बढ़ाने का मतलब ऑब्जेक्ट को उठाकर यहां अगर रख दूंगा तो जो लाइट रे निकलेगी यहां से ना, वो लाइट रे और पहले मिलेगी, और पहले मिल जाएगी। तो उसके वजह से क्या होगा बताओ, उसके वजह से क्या होगा, उसके वजह से स्क्रीन पर जो इमेज थी वो तो और ब्लर हो जाएगी। तो अगर मैं ऑब्जेक्ट को पीछे ले जाऊंगा यानी ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस को बढ़ा दूंगा लेंस से, तो काम नहीं बनेगा। तो अब मैं क्या करूं, ऐसा करो ऑब्जेक्ट को ना करीब ले जाओ। तो ऑब्जेक्ट यहां था, अब मैं ऑब्जेक्ट को उठा के करीब ले जाता हूं, ठीक है। तो अब यहां से जो लाइट रे है वो ऐसे निकलेगी, और अब ये स्क्रीन पर ऐसे आकर मिलेगी, और स्क्रीन पर मिलेगी तो स्क्रीन पर फोकस होगा, और स्क्रीन यहाँ है तो यहाँ पे सचमुच में लाइट रेज मिल रही है तो ये इमेज शार्प होगी। तो यानी आपको ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस क्या करनी पड़ेगी, कम करनी पड़ेगी। तो जो पहला केस है वो ये केस है कि ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस क्या करे, कम करे, है ना। ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस को क्या करना पड़ेगा, डिक्रीज करना पड़ेगा, ठीक है। चलो अच्छा, जब लाइट रेज मिलती हैं तो वो पॉइंट क्या कहलाता है, फोकस। तो पहले केस में जो फोकस था वो इतना था, अब दूसरे केस में फोकस क्या है, यहां से लेकर यहां तक है। तो फोकल लेंथ को अगर मैं बढ़ा दूं, लेंस का जो फोकल लेंथ है उसको मैं बढ़ा दूं, तो लाइट रेज यहां मिलने लगेंगी, तो स्क्रीन पर इमेज शार्प बनेगी। तो यानी फोकल लेंथ ऑफ द लेंस क्या करूं मैं, इंक्रीज कर दूं तो भी मेरा काम हो जाएगा। तो मैं ये दो चेंजेस अगर करूं तो मेरी जो इमेज बनेगी वो शार्प बनेगी। To decrease the object distance and to increase the focal length of the lens. यही इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 40, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आइए देखते हैं इसको क्या बोला है। एक glass slab made of material of refractive index N1 is kept in a medium of refractive index N2। यानी आपको दो चीजें दी गई हैं, एक ग्लास स्लैब है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है N1, और इसको उठाकर हमने एक ऐसे मीडियम में रख दिया, इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है N2। यानी इस मीडियम में हमने ग्लास स्लैब को रख दिया जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है N1, ठीक है, यही है ना, ये वाला केस है। अब आपको path of ray of light emerging from the glass slab draw करना है अगर N1 is greater than N2, N1 is equal to N2 और N1 is less than N2, तीनों केस के लिए ड्रॉ करना है, ठीक है। तो अब पहला केस देखते हैं। तो अब आओ पहला केस, पहला केस क्या है, N1 बड़ा है कि N2 बड़ा है, जरा देखें तो N1 बड़ा है, है ना, N1 is greater than N2। Clear, बात समझ में आ रही? N1 is greater than N2। पहला केस क्या है, N1 is greater than N2। अब जरा इस डायग्राम को वापस से ड्रॉ करते हैं, N1 is greater than N2, तो N1 अगर ग्रेटर है N1 और N2, N1 ग्रेटर है और N2 लेसर है, यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स N2 का कम है, N1 ज़्यादा है, तो फिर ये क्या हो गया, रेयरर मीडियम, और N1 डेंसर मीडियम हो गया। तो इसका मतलब जो लाइट रे होगी उसका पाथ क्या होगा, लाइट रे ऐसे आएगी और टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड हो जाएगी, है कि नहीं? ठीक है, ये पहला केस। दूसरा केस, N1 और N2 बराबर है, N1 और N2 बराबर है, तो अब आप ही बताओ उस केस में ये N1 और ये N2 दोनों का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम है, तो लाइट रे क्या होगी, लाइट रे जो सीधे आई थी वो सीधे गुजर जाएगी, है ना। यहाँ टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड हुई थी, बेंड्स टुवर्ड्स नॉर्मल, यहाँ नो बेंडिंग क्योंकि दोनों रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू सेम है। और थर्ड केस, थर्ड केस क्या है, N2 ज्यादा है N1 से, तो अब आप खुद सोचो बाहर वाले रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू ज़्यादा है और ग्लास स्लैब यानी N1 की वैल्यू कम है, तो यानी बाहर डेंसर मीडियम हो गया, अंदर रेयरर मीडियम हो गया, तो लाइट डेंसर से रेयरर जाएगी तो किधर बेंड होगी, अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड होगी। तो वो अगर ऐसे आ रही थी तो ये अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड हो जाएगी। तो यहाँ क्या होगा, away from normal, bends away from normal, bends away from normal, ठीक है, नॉर्मल से अवे बेंड होगी। तो यही तीन डायग्राम बना देना था, जिसने बना लिया उसको आंसर मिल गया। चलो क्वेश्चन नंबर 41 क्या बोला है, एक ऑब्जेक्ट है जिसकी साइज कितनी है, बताओ। एक ऑब्जेक्ट है जिसकी साइज 7 सेंटीमीटर है, तो साइज मतलब हाइट, तो ऑब्जेक्ट की हाइट प्लस ले लेंगे तो प्लस 7 सेंटीमीटर। कहाँ रखा गया है, at 20 centimetre in front of concave mirror, concave mirror के सामने रखा है, यानी ऑब्जेक्ट की पोजीशन माइनस में कितनी दे रखी है, माइनस ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर। और कॉनकेव मिरर का फोकल लेंथ, तो कॉनकेव मिरर है तो फोकल लेंथ माइनस में होगा माइनस अट्ठारह सेंटीमीटर। फिर आपको इमेज की डिस्टेंस निकालनी है, at what distance from the mirror should a screen be placed. तो स्क्रीन को कहाँ रखें कि आपको स्क्रीन पर इमेज मिल जाए, तो स्क्रीन को वहाँ रखो जहाँ इमेज है।
तो इमेज की दूरी पता चल जाएगी, तो उतनी दूरी पे स्क्रीन रख दोगे तो स्क्रीन पर आपको इमेज दिखाई देगी। तो अगर ये पूछा है कि at what distance from the mirror should a screen be placed, यानी मिरर से कितने दूरी पर स्क्रीन को रखा जाए, so that a sharp focused image can be obtained, ताकि स्क्रीन पर एक शार्प इमेज बने। तो आपको क्या निकालना होगा, इमेज की डिस्टेंस निकालना होगा। तो जो इमेज की डिस्टेंस होगी उतने ही डिस्टेंस पर अगर स्क्रीन रखोगे तभी तो शार्प इमेज बनेगी। तो ऐसा जब भी क्वेश्चन आए कि स्क्रीन को कहाँ रखें, तो आप क्या करो, इमेज की डिस्टेंस निकाल लो और उतने ही डिस्टेंस पे आपको स्क्रीन रखना होगा, वही आपका आंसर होगा। तो कुल मिला के आपको इमेज स्क्रीन पूछा तो है, लेकिन इनडायरेक्टली स्क्रीन की डिस्टेंस पूछा है, तो आप समझ लो इमेज की डिस्टेंस निकालना है। ठीक है, तो इमेज की डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, मिरर है तो मिरर फॉर्मूला लगा देंगे, one upon V plus one upon U equal to one upon F. One upon V plus U कितना है, minus twenty seven, focal length minus one by eighteen, तो ये हो जाएगा one upon V plus minus minus one upon twenty seven is equal to ये हो जाएगा माइनस वन बाई एटीन, है ना। फिर ये हो जाएगा one upon V is equal to minus eighteen plus one upon twenty seven. तो इसका अट्ठारह और सत्ताईस का एलसीएम लेंगे तो चौवन आएगा, तो ये हो जाएगा one upon V is equal to fifty four. तो एटीन थ्री जा तो ये माइनस थ्री, ट्वेंटी सेवन टू जा प्लस टू, तो ये हो जाएगा minus one upon fifty four. तो इमेज की जो डिस्टेंस आ गई वो माइनस फिफ्टी फोर सेंटीमीटर आ गई। फोकल लेंथ अट्ठारह है और जेट की डिस्टेंस चौबीस है और सत्ताईस है, तो इमेज की डिस्टेंस चौवन आ गई। ठीक है, क्लियर, समझ में आ गया कि नहीं आया? आ गया होगा। ठीक है, तो अगर इमेज की डिस्टेंस 54 सेंटीमीटर है तो आप क्या लिखोगे कि स्क्रीन शुड बी प्लेस्ड, इतनी दूरी पे स्क्रीन रखना होगा, तो screen should be placed at a distance of 54 centimetre in front of mirror. Mirror के सामने 54 सेंटीमीटर दूरी पर इमेज स्क्रीन रखोगे तो वहां इमेज आपको शार्प दिखाई जाएगी, इन फ्रंट ऑफ मिरर।
तो याद रखना जब भी ऐसा क्वेश्चन आए कि स्क्रीन को कहाँ रखें, तो स्क्रीन वहीं रखो जहाँ इमेज बन रही है। तो आप इमेज की डिस्टेंस निकाल लो और जो डिस्टेंस आई बस समझ लो उतने डिस्टेंस पर आपको स्क्रीन पे क्या करना है, रखना है। माइनस है तो मतलब स्क्रीन को आगे रखना है और प्लस में आया तो पीछे रखना होगा, है ना। चलो अब हमको साइज भी निकालना है इमेज का और इमेज का नेचर भी निकालना है। तो पहले नेचर पता लगा लेते हैं। नेचर लगाएंगे पता कैसे, मैग्निफिकेशन से। क्या होगा, माइनस वी अपॉन यू, ये हो गया माइनस वी कितना है, minus fifty four, minus fifty four, U कितना है, माइनस एटीन की ट्वेंटी सेवन, यू आपका माइनस ट्वेंटी सेवन है। तो ये माइनस से माइनस कट गया और ये माइनस और ये हो गया टू, तो एम का आ गया माइनस टू, तो इसका मतलब रियल है, इन्वर्टेड है, ठीक है। और टू की वैल्यू मतलब एनलार्ज है, एनलार्ज मतलब मैग्नीफाइड है, ठीक है। और हाइट ऑफ इमेज, तो ये minus two is equal to height of image upon height of object, तो minus two is equal to height of image निकालनी है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दिया था कितना, सेवन सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा प्लस सेवन, तो हाइट ऑफ इमेज आ जाएगी आपकी माइनस सेवन टू जा फोर्टीन सेंटीमीटर, ठीक है, क्लियर। चलो सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी हमने कर लिए, अब स्टार्ट होता है केस बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है। तो 41 तक हो गया, बचे हैं 9 क्वेश्चन, हर केस बेस में 3 क्वेश्चन। तो पहला केस बेस्ड क्वेश्चन है, केस बेस में क्या करना है, हमको पहले पढ़ना है और फिर क्वेश्चन का आंसर देना है, ठीक है। अब पढ़ते समय ध्यान रखना है, कुछ की पॉइंट्स मिला तो उसको अंडरलाइन कर लो। तो यहाँ लिखा है कि एक transparent material bound by two surfaces of which one or both surfaces are spherical forms a lens, ठीक है। Convex lens is thicker at the middle as compare to the edges, ठीक है, बीच में मोटा होता है, एजेस पे पतला होता है। Convex lens converges light rays towards the principal axis, ठीक है, hence are also called converging lens, और इसीलिए उन्हें कन्वर्जिंग लेंस कहते हैं, ठीक है, क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस के तरफ कन्वर्ज करता है, बेंड करता है। The above image shows a thin lens of focal length 5 metre. तो ये जो इमेज है इसमें आपको एक लेंस दिखाया गया है जिसका फोकल लेंथ 5 मीटर है, ठीक है। इसको अंडरलाइन कर लेता हूँ, ये काम की चीज है, है ना। फिर क्या बोला है, an imaginary straight line passing through the two centre of curvature of the lens is called principal axis. तो फोकस या दो सेंटर ऑफ कर्वेचर से गुजरने वाली लाइट रास्ते को हम लाइन को क्या कहते हैं, वो प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं, ठीक है। The central point of lens is, is its optical center. It is usually represented by letter O. किसी लेंस का जो सेंटर पॉइंट होता है ना, किसी लेंस का जो सेंटर पॉइंट होता है उसे ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं, उसे ओ से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। द लेंस फॉर्मूला हम इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, one upon V minus one upon U equal to one upon F. यानी इस पूरे पैराग्राफ में कहीं ना कहीं कॉन्वेक्स लेंस और कॉन्वेक्स लेंस के फॉर्मूले, मिरर मतलब लेंस फॉर्मूले पे बात कही गई है और ऑप्टिकल सेंटर पे बात कही गई है। और यहाँ एक इंफॉर्मेशन दे दी गई है कि इस डायग्राम में जो लेंस है उसका फोकल लेंथ क्या है, 5 मीटर। तो अब पहला क्वेश्चन क्या बोला है, what is the kind of lens shown in the case based figure. इस फिगर में जो आपको लेंस दिखाया गया है वो किस टाइप का है। तो जरा आप ये देखो कि फिगर देखने से लग रहा है कि लेंस बीच में मोटा है और एजेस पे पतला है, और ऐसा लेंस जो थिकर हो मिडल में और एजेस पे पतला हो उसे क्या कहेंगे, कॉन्वेक्स लेंस। तो जाहिर सी बात है ये कौन सा लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है। तो हमारे पहले पार्ट का जो आंसर होगा वो क्या होगा, what kind of lens, convex lens. तो अगर ये कॉन्वेक्स लेंस है तो फिर इसका जो फोकल लेंथ यहां दिया था वो प्लस होगा कि माइनस होगा, प्लस होगा, तो प्लस फाइव मीटर, ठीक है। अब यहां क्वेश्चन पे आ जाते हैं, 42 हमने कर लिया, 43, if a real inverted image is to be formed by this lens at a distance of 7 meter from the optical center, then show with calculation where should the object be placed. तो क्वेश्चन नंबर 43 सॉल्व करते हैं, आ जाओ। ये रहा आंसर 43। तो ये मत कहना सर 42 का आंसर कहाँ गया है, 42 का आंसर हमने यही लिख लिया कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। अब क्वेश्चन में बोला है कि अगर ये जो कॉन्वेक्स लेंस है एक रियल इमेज बनाता है कितने दूरी पर, 7 मीटर की दूरी पर, तो कॉन्वेक्स लेंस रियल इमेज हमेशा किधर बनाता है, हमेशा राइट साइड बनाता है। कोई भी कॉन्वेक्स लेंस रियल इमेज हमेशा राइट साइड बनाता है, और राइट साइड बनाएगा तो जो इमेज की दूरी होगी वो प्लस होगी। अब क्वेश्चन में बोला है कि जो रियल और इन्वर्टेड इमेज बना रहा है लेंस वो कितने दूरी पे बना रहा है, ऑप्टिकल सेंटर से 7 मीटर की दूरी पे बना रहा है, यानी ऑप्टिकल सेंटर से 7 मीटर की दूरी पे बना रहा है, तो राइट साइड ही बनाएगा। तो ये हो गया प्लस सेवन, यानी आपको वी का दे रखा था प्लस सेवन मीटर। समझ में आ गया। तो वी का साइन मैंने प्लस क्यों लिया, क्योंकि मुझे पता है इमेज फॉर्मेशन कॉन्वेक्स लेंस जो भी रियल इमेज बनाता है, रियल इन्वर्टेड इमेज, वो हमेशा किधर बनाता है, वो हमेशा राइट साइड बनाता है। तो इमेज, रियल इमेज का जो साइन डिस्टेंस होगा उसका साइन जो होगा वो प्लस होगा, ठीक है। फोकल लेंथ दिया ही था, कितना था इस लेंस का फोकल लेंथ, प्लस फाइव मीटर।
अब आपको पूछा है कि ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, यही पूछा है ना, तो लगाओ कौन सा formula, lens formula, one upon V minus one upon U equal to one by F. One upon V, V कितना है plus seven minus one upon U equal to plus one upon five. U को मैं उधर ले जाऊं, इसको इधर ले जाऊंगा तो ये हो जाएगा one by seven minus one by five equal to plus में वन अपॉन यू। तो ये हो जाएगा सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, सेवन फाइव ज़ा फाइव सेवन ज़ा equal to plus one upon U. ये हो जाएगा minus two upon thirty five equal to plus one upon U. तो यू हो जाएगा आपका प्लस, सॉरी यू हो जाएगा आपका minus thirty five by two metre, यानी यू का हो गया आपका माइनस साढ़े सत्रह मीटर। ये आपका ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस आ जाएगी। तो ये हमारे 43 का आंसर है कि where should the object be placed. Object will be placed at a distance of 17.5 metre in front of lens. और लेंस के फ्रंट में रखेंगे ऑब्जेक्ट को तो जाहिर सी बात है ऑब्जेक्ट का साइन क्या होगा, डिस्टेंस का साइन माइनस में आएगा। तो ये 43 का आंसर है। फिर क्या करना है, draw a neatly labelled diagram of the image formation in question number 5। नहीं, ये 43 होना चाहिए। ऊपर वाले केस में जो चीज़ें हैं ऑब्जेक्ट इमेज, उसका रे डायग्राम बनाना है। तो रे डायग्राम बनाते हैं, चलो आओ। अगले में वो दिया है, हाँ, तो ये रहा हमारा आंसर नंबर 44 है ना। अब इसी का रे डायग्राम बनाना है, तो आओ रे डायग्राम बनाते हैं। रे डायग्राम बनाने के लिए ये रहा हमारा कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ये रहा हमारा प्रिंसिपल एक्सिस, बहुत बढ़िया। इससे 5 मीटर की दूरी पर ये ले लेते हैं फोकस, ठीक है, ये 5 तो ये भी 5, ये ले लेते हैं क्या 2F, फिर ये 5 तो ये भी 5 ले लेते हैं एफ, और ये ले लेते हैं 2F, ठीक है, क्लियर। अब आप बताओ, देखो डाटा में देखो फोकल लेंथ कितना है, फोकल लेंथ 5 मीटर है, और ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, माइनस साढ़े सत्रह पे, मतलब साढ़े सत्रह, तो 5 का दुगना। अब देखो ये 5 तो ये भी 5, ऑप्टिकल सेंटर से फोकस के बीच की दूरी कितनी, फोकल लेंथ, वो कितना दी है 5, तो ये 5 और ये भी 5 तो 10। और ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, साढ़े सत्रह पे, यानी इसके भी आगे, यानी ऑब्जेक्ट कहीं यहां रखा है, बियॉन्ड टू एफ रखा है ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट कहीं यहां रखा है।
है ना। तो जो उसकी इमेज बनेगी तो वो कहाँ बनेगी, वो बनेगी कहीं यहाँ, है ना। तो यहाँ से एक लाइट रे ऐसे आएगी सीधी, और वो कहाँ से गुजरेगी, फोकस से गुजरेगी। एक लाइट रे ऐसे आएगी और वो ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगी और यहाँ बन जाएगी क्या, इमेज। यही इसका डायग्राम है, ये ऑब्जेक्ट है और ये इसकी इमेज है, ठीक है, क्लियर, समझ में आ गया। तो इमेज की डिस्टेंस देखो कितनी है, सात है ना कि नहीं, सात मतलब पांच से ज्यादा, तो ये पांच और उससे थोड़ा सा ज्यादा है कि नहीं। चल अब आता है next case based, case based second. यहां आपको एक्वेरियम और ग्लास के टम्बलर के बारे में कहा गया है कि एक्वेरियम की ग्लास से साइड से हम देखते हैं तो मछली हमको बड़ी दिखाई देती है, और अगर किसी ग्लास में पानी भरकर उसमें पेंसिल रख दें तो पेंसिल हमें बेंड दिखाई देता है, ऐसा इसमें कहा गया है। तो ये पैराग्राफ हो गया। अब इस पे क्वेश्चन कर लेते हैं। Explain the phenomena behind the above observation. अब ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है लाइट यहाँ पेंसिल बेंड दिखाई दे रही है? तो आपको पता है ऐसा लाइट के Refraction के कारण हो रहा है, क्योंकि यहाँ दो मीडियम हो गया ना, एक पानी और एक एयर। अगर मैं पानी ना डालूं तो ये पेंसिल सीधे दिखाई देगी क्योंकि एक ही मीडियम है, लेकिन पानी डालने पर एक एयर और एक वाटर, दो मीडियम हो गया, तो दो मीडियम से जब लाइट ट्रेवल करेगी तो बेंड होगी, तो ये बेंडिंग मतलब Refraction. तो यहाँ इस पार्ट का आंसर क्या होगा, due to refraction of refraction of light, ठीक है। Question number 46, state Snell's law. Snell's law क्या कहता है? तो स्नेल्स लॉ ये कहता है कि अगर मैं कोई भी दो मीडियम ले लूं, कोई भी दो मीडियम, मान लेते हैं मैंने एक ले लिया एयर और एक ले लिया ग्लास, ठीक है। अब मैं मीडियम नहीं बदल रहा, मैंने फिक्स कर दिया इधर एयर है इधर ग्लास है, ठीक है। अब जो लाइट रे आएगी तो एयर से ग्लास मतलब रेयरर से डेंसर की तरफ जा रही है, तो किधर बेंड होगी बताओ? जाना था सीधे, लेकिन ये नॉर्मल की तरफ बेंड हो जाएगी। तो ये जो एंगल बनेगा ये एंगल आई होगा, और ये जो एंगल बनेगा वो एंगल आर होगा, ठीक है। तो अगर मुझे ये निकालना हो कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर मुझसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पूछेगा, किसका, refractive index of glass, sorry इसको ऐसे लिखता हूं। अब स्नेल्स लॉ ये कहता है, देखो ध्यान से समझो, स्नेल्स लॉ ये कहता है कि किसी पेयर ऑफ मीडियम के लिए, मीडियम का पेयर मतलब दो होने चाहिए मीडियम, तो मैंने ये दो मीडियम ले लिए, अब मैं इसको चेंज नहीं कर रहा, तो for a given pair of medium the sine value of the ratio of sine value of, यानी ये एंगल आई है तो इसकी साइन वैल्यू मतलब साइन आई, और ये एंगल आर है इसकी साइन वैल्यू मतलब साइन आर, और इन दोनों साइन वैल्यू का जो रेशियो है for a given pair of medium, वो रेशियो हमेशा फिक्स होगा, कांस्टेंट होगा, जब तक जब तक आप मीडियम चेंज ना करो। यानी किसी भी दो मीडियम के लिए साइन आई और साइन आर का रेशियो हमेशा कांस्टेंट होगा, और ये कांस्टेंट वैल्यू क्या देगा, refractive index of second medium with respect to first medium, उसके बराबर होगा, और यही है स्नेल्स लॉ। तो मेरा यहां सेकंड मीडियम कौन सा था, ग्लास, फर्स्ट मीडियम एयर। तो मुझे अगर ग्लास का एयर के रेस्पेक्ट में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना हो तो मैं कैसे निकालूंगा, मैं दोनों एंगल की साइन वैल्यू का रेशियो ले लूंगा और रेशियो लेने पर जो वैल्यू आएगा वही वैल्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा ग्लास का एयर के रेस्पेक्ट में, और ये वैल्यू कांस्टेंट होगा तब तक जब तक आप मीडियम चेंज ना करो। ठीक है, बस यही लिख देना था, the ratio of sine of angle of incidence to the sine value of angle of refraction is always constant for a given pair of medium. ठीक है, चलो अब आप लिख लेना, मैं पूरा लिख नहीं रहा हूं लेकिन उसका मतलब यही है। ठीक है, अब नेक्स्ट, एक ऑब्जेक्ट है 5 centimetre in length is held 25 centimetre away from converging lens of focal length 10 centimetre. तो कन्वर्जिंग लेंस का दिया है, कन्वर्जिंग लेंस मतलब कॉन्वेक्स लेंस, तो उसका फोकल लेंथ क्या हो जाएगा, प्लस में 10 सेंटीमीटर। ऑब्जेक्ट का हाइट कितना दे रखा है, प्लस 5 सेंटीमीटर, और बोला है कि ऑब्जेक्ट की दूरी कितनी है, माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो find the position and nature of image, तो आपको इमेज की पोजीशन और नेचर बताना है। तो पहले पोजीशन निकालते हैं, कैसे निकालेंगे, लगाओ formula, one upon V minus one upon U equal to one by F. One upon V, V कितना है, माइनस में ट्वेंटी फाइव, सॉरी सॉरी यू है ये, तो ये यू है, वी तो निकालना है तो वी मेरे पास नहीं है, माफ करना है, यू और वी के चक्कर में गलती होने जा रही थी लेकिन बच गई। तो ये one upon V minus U कितना है, माइनस ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा minus one upon twenty five is equal to one upon F, F कितना है प्लस, तो ये हो जाएगा प्लस वन बाई टेन, तो ये हो जाएगा one upon V minus minus plus one by twenty five Equal to one upon ten, one upon V equal to plus one by ten minus one by twenty five, ठीक है। इसको सॉल्व करूंगा तो ये हो जाएगा one upon V equal to ten और ट्वेंटी फाइव का एलसीएम, दस और पच्चीस का एलसीएम कितना होगा, टू फाइव ज़ा टू ट्वेंटी फाइव ज़ा, ये हो जाएगा फाइव वन जा फाइव ज़ा फाइव वन जा वन जा, टू फाइव ज़ा टेन, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, फिफ्टी हो जाएगा। तो ये टेन फाइव ज़ा जाएगा और ये ट्वेंटी फाइव टू जा जाएगा, ये हो जाएगा कितना, थ्री अपॉन फिफ्टी, है ना, क्लियर। तो थ्री अपॉन फिफ्टी मतलब v की वैल्यू कितनी आ गई, प्लस फिफ्टी बाई थ्री, ठीक है। फिफ्टी बाई थ्री का मतलब थ्री वन जा थ्री, टू जीरो, छः थ्री अट्ठारह प्लस पॉइंट सिक्स, यानी प्लस सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है, क्लियर। अब पोजीशन आ गया, नेचर ऑफ इमेज पता लगा सकते हैं कैसे, नेचर ऑफ इमेज पता लगाना है, मैग्निफिकेशन निकालो, m इक्वल टू क्या हो जाएगा, लेंस का केस है तो v अपॉन यू, v कितना है प्लस सिक्सटीन पॉइंट सिक्स, ऑब्जेक्ट पच्चीस पे है, फोकल लेंथ दस पे है, ठीक है, चलो ठीक है, ये हो गया प्लस सिक्सटीन पॉइंट सिक्स और u कितना हो जाएगा, u हो जाएगा आपका माइनस ट्वेंटी फाइव। तो अब इसको सॉल्व करोगे तो मैग्निफिकेशन जो आएगा आपका माइनस में आएगा, माइनस में आएगा और वैल्यू क्या आएगी, लेस देन वन। तो माइनस में आएगा, इसका मतलब नेचर कैसा है, रियल इन्वर्टेड, रियल इन्वर्टेड, और वैल्यू लेस देन वन आ रहा है मतलब डिमिनिश्ड इमेज, ठीक है, क्लियर। इसको मैं सॉल्व करूंगा तो साइन माइनस में आएगा और ये रेशियो वन से कम आएगा, तो इस इमेज का साइज क्या है, छोटा ऑब्जेक्ट से, यानी डिमिनिश्ड इमेज, तो वही मैंने नेचर ऑफ इमेज बता दिया, ठीक है। चलो अब आ जाता है थर्ड केस बेस्ड, दो केस बेस्ड, ये तीसरा केस बेस्ड। तीसरा केस बेस्ड में लिखा है कि शशांक ऑप्टिशियन के पास गया क्योंकि उसकी आंखें खराब थी, और ऑप्टिशियन ने उसको बोला कि भाई मैं दो लेंस का कॉम्बिनेशन बनाकर एक लेंस दे रहा हूं आपको, यानी वो लेंस जो शशांक पहनेगा वो दो लेंस से मिलके बना है। तो दोनों लेंस का जो पावर है वो आपका दे रखा है माइनस थ्री और प्लस फोर डायप्टर, ठीक है। अब आप पे इतना इंफॉर्मेशन दिया था केस बेस्ड में, सर ये तो बहुत कम है, ठीक है कोई बात नहीं, जरूरी नहीं है केस बेस्ड बहुत बड़ा दिया हो, छोटा भी दे सकता है, ठीक है। तो अब आपको इस पे बेस्ड क्वेश्चन पूछा है, तो आपको दो लेंस हैं, एक P1 एक P2। पहले लेंस का पावर है माइनस थ्री डायप्टर और दूसरे लेंस का पावर है प्लस फोर डायप्टर, और इन दोनों को मिलाकर एक लेंस बनाया है और वो लेंस शशांक पहन रहा है। जब वो ऑप्टिशियन के पास गया तो ऑप्टिशियन ने उसको वो लेंस पहनने को बोला। तो what type of lens will the combination of lenses will be, what type of lens will the combination of lenses be, यानी अगर दोनों लेंस को मिला दें तो जो लेंस बनेगा उस लेंस का नेचर क्या होगा, पावर क्या होगा। तो नेचर बताने के लिए मुझे पावर पता करनी होगी। तो मैं कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस का अगर पावर निकालना चाहता हूं तो दोनों लेंस का पावर मैं क्या करूं, ऐड कर दूं, यानी P1 प्लस P2 कर दूं। अब साइन का ध्यान रखना है, P1 कितना है माइनस थ्री डायप्टर प्लस P2 कितना है प्लस फोर डायप्टर, दोनों को सॉल्व करूंगा तो यह आ जाएगा प्लस वन डायप्टर। तो जो पावर ऑफ कॉम्बिनेशन लेंस है उसका कितना आया प्लस वन डायप्टर, यानी अगर मैं इन दोनों लेंस को मिलाकर तीसरा लेंस बनाऊं तो वो लेंस अल्टीमेटली किसके तरह बिहेव करेगा, वो कन्वर्जिंग लेंस की तरह बिहेव करेगा, क्योंकि उसका पावर कितना आ रहा है प्लस वन। तो इसका मतलब हमारा जो कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस है वो किसकी तरह बिहेव करेगा, कन्वर्जिंग लेंस की तरह बिहेव करेगा, क्योंकि कन्वर्जिंग लेंस मतलब कॉन्वेक्स लेंस, और कॉन्वेक्स लेंस का ही पावर प्लस में होता है। ठीक है, फिर next, which of these will be the focal length of the combination of lens Shashank has to wear. Shashank जो कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस पहन रहा है उसका फोकल लेंथ क्या होगा। तो कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस का हमको पावर पता है प्लस वन डायप्टर, तो फोकल लेंथ क्या हो जाएगा वन अपॉन पी, यानी one upon one metre plus में, और इसको मैं प्लस हंड्रेड सेंटीमीटर भी कह सकता हूं। ठीक है, अब ऑप्शन मेरा सेंटीमीटर में दिया था तो ये हो जाएगा D option is the right answer. ठीक है, चलो अब थर्ड क्वेश्चन कि which of the following does the negative sign in the power minus three signify. अगर पावर माइनस थ्री डायप्टर है तो इसमें माइनस साइन क्या सिग्निफाई कर रहा है, माइनस साइन क्या सिग्निफाई कर रहा है? माइनस साइन ये बता रहा है पावर में कि जो लेंस है वो कॉन्केव लेंस है और पावर माइनस में है तो फोकल लेंथ भी माइनस में होगा। ठीक है, तो फोकल लेंथ अगर माइनस में है तो लेंस कौन सा हुआ, कॉन्केव। और कॉन्केव लेंस के केस में, कॉन्केव लेंस के केस में जो फोकस होता है, फोकस किधर होता है, ये फोकस हुआ, फोकस उधर ही होता है जिधर ऑब्जेक्ट होता है। तो focus is on the same side of the lens as the object. बात बिल्कुल सही है कि जिधर ऑब्जेक्ट रखते हैं उधर ही तो फोकस होता है। तो इसका मतलब इसका आंसर क्या होगा, ए होगा।
है ना, क्योंकि अगर कॉन्वेक्स लेंस होता है, ध्यान रखो कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स लेंस का जो फोकस होता है वो यहां पीछे होता है। ऑब्जेक्ट तो इधर रख रहे हैं लेकिन ऑब्जेक्ट के अपोजिट साइड उसका फोकस होता है कॉन्वेक्स लेंस का, लेकिन कॉन्केव लेंस का फोकस उधर ही होता है जिधर ऑब्जेक्ट होता है। तो focus is on the same side of the lens as the object. तो ये हमारा ए आंसर होगा। और इस तरीके से हमने लाइट चैप्टर के 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रैक्टिस किए, जिसमें objective, subjective, assertion reason, case based सभी वैरायटी के क्वेश्चन प्रैक्टिस किए। तो आई होप कि इस 50 क्वेश्चन की हाफ सेंचुरी लगाने के बाद आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बूस्ट हुआ होगा, अच्छी क्वेश्चन की प्रैक्टिस हुई होगी और आपको अच्छे खासे क्वेश्चन प्रैक्टिस को मिल गए होंगे। तो पढ़ते रहिए sankalp bharat foundation प्लेटफॉर्म पे राघवेंद्र सर के साथ, अपने फिजिक्स को, कंसेप्ट को क्लियर करते रहिए, फिजिक्स को स्ट्रांग बनाते रहिए। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।